Hey guys, welcome to AVVS CLASSES powered by Sharma ji education. So class 12th physics की जो ये सीरीज चल रही है चैप्टर वाइज, इसके लेक्चर में हम लोग आज इलेक्ट्रोस्टैटिक के सेकंड पार्ट को कवर करेंगे। पहली वाली वीडियो मैंने आपको बताया था कि फर्स्ट पार्ट में हमने इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स को कवर किया है। अब ये जो सेकंड पार्ट आप देखेंगे, यहाँ पे हम electric field को देखेंगे। Electric field क्या होता है, उसकी प्रॉपर्टीज क्या है, या फिर हम dipole अगर लेते हैं तो उस पर electric field का क्या इफेक्ट पड़ता है, उसके एक्सिस पर और नॉन एक्सिस पोजीशन पर electric field की वैल्यू क्या क्या होती है। तो ये सारी चीज़ें हम इस लेक्चर के अंदर कवर करने वाले हैं। मैंने आपको लेक्चर में ही बताया था कि इलेक्ट्रोस्टैटिक का जनरल मीनिंग जो होता है वो होता है चार्ज अभी स्टेबल है, यानी कि स्टैटिक फॉर्म में है, तो वो इलेक्ट्रोस्टैटिक है। यानी कि जब चार्ज जो होता है वो क्या होता है, रेस्ट पर होता है, तो वो इलेक्ट्रोस्टैटिक वाले पार्ट में आता है। तो ये हम ऑलरेडी समझ चुके हैं पहले वाले लेक्चर में। इलेक्ट्रो का मीनिंग मैंने आपको बताया था चार्ज, और स्टैटिक का मीनिंग बताया था एट रेस्ट, यानी कि जो गतिमान ना हो, तो वो क्या होता है, स्टैटिक। तो इलेक्ट्रोस्टैटिक में हम चार्ज अभी तक रेस्ट पर ही है। जितना भी हम पार्ट देखेंगे इलेक्ट्रोस्टैटिक 1 2 3 4, इन सब ब्रांच में, इन सब पार्ट में इलेक्ट्रोस्टैटिक के चार्ज रेस्ट पर ही रहेगा, चार्ज मूव नहीं करेगा, ठीक है। तो ये लेक्चर नंबर 2 है, यानी कि इलेक्ट्रोस्टैटिक का ये जो है वो सेकंड पार्ट है। अब इस सेकंड पार्ट में हमें क्या देखना है, तो एक बार हम फटाफट से वीडियो में देख लेते हैं कि इस वीडियो में क्या-क्या हम कवर करने वाले हैं। तो एक बार मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले हम देखेंगे इलेक्ट्रोस्टैटिक सेकंड में electric field. तो what is electric field, electric field की डेफिनेशन हम सबसे पहले यहाँ पे जानेंगे कि क्या होती है electric field की डेफिनेशन। उसके बाद हम देखेंगे कि electric field इंटेंसिटी या फिर electric field स्ट्रेंथ क्या होती है। Electric field इंटेंसिटी मतलब विद्युत क्षेत्र तीव्रता, और electric field स्ट्रेंथ का मतलब क्या होता है, विद्युत क्षेत्र प्रबलता। बात एक ही है, तीव्रता या प्रबलता, तो हम इसको समझेंगे कि क्या होती है। इसी के साथ में electric field intensity due to a point charge, कोई भी एक पॉइंट चार्ज रखा हुआ है कहीं पे, किसी भी एक पोजीशन पर पॉइंट चार्ज रखा हुआ है। पॉइंट चार्ज का मतलब होता है जिसका अपना एक बहुत ही स्मॉल वैल्यू हो, चार्ज की जो वैल्यू हो बहुत ही स्मॉल हो, तो वो एक पॉइंट चार्ज लिया जाता है। तो उस पॉइंट चार्ज के कारण जो electric field की वैल्यू होगी वो कितनी होगी वो हम यहाँ पे समझेंगे। उसका पूरा डेरिवेशन मैं यहाँ पे आपको बता दूंगा ताकि आपको समझ में आ जाए। उसके बाद सुपरपोजिशन प्रिंसिपल जो काफी इंपॉर्टेंट है। सुपरपोजिशन प्रिंसिपल आपने इलेवंथ क्लास में वेव के लिए भी पढ़ा होगा, तो वही सुपरपोजिशन प्रिंसिपल वो हम यहाँ पे देखेंगे कि चार्ज के लिए, electric field के लिए सुपरपोजिशन प्रिंसिपल क्या होता है। अगर बहुत सारे चार्ज है तो हम किस तरीके से electric field फाइंड करेंगे। उसके बाद हम कवर करेंगे electric lines of force, which is very important topic. अगर हम आगे फ्लक्स पढ़ेंगे तो ये काफी इंपॉर्टेंट आपके लिए रहने वाला है। Electric line of force जिसको हिंदी में बोलेंगे विद्युत बल रेखाएं। तो विद्युत बल रेखाएं क्या होती हैं इसको भी हम समझेंगे, क्या क्या इसकी प्रॉपर्टीज है due to a point charge, due to dipole.
Due to equal equal and like charges, like charges हैं और बराबर है तो आ, उसके कारण जो electric field होगा, electric line of force होंगी वो क्या होंगी। उसके साथ ही ड्यू टू यूनिफॉर्म फील्ड, अगर यूनिफॉर्म फील्ड को हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं तब हम electric line of force को किस तरीके से रिप्रेजेंट करेंगे। तो ये सब चीजें हम इस लेक्चर में कवर करने वाले हैं। इसी के साथ में properties of electric line of force, क्या क्या इसकी प्रॉपर्टीज हैं, electric dipole क्या होता है, electric field intensity due to an electric dipole, अगर electric dipole हमारे पास है तो उसके कारण electric field की इंटेंसिटी क्या होगी ये हमें पता होना चाहिए, तो इसका भी पूरा डेरिवेशन आपके सामने आएगा अभी। और torque on an electric dipole, तो अगर एक कोई electric dipole है जो कि electric field में रखा हुआ है तो उस पर क्या होता है, एक फोर्स अप्लाई होता है जिसको बोलते हैं इलेक्ट्रिक फोर्स। उस इलेक्ट्रिक फोर्स की वजह से क्या होता है, दोनों तरफ क्योंकि इलेक्ट्रिक फोर्स लगेगा, एक तरफ अट्रैक्शन होगा एक तरफ रिपल्सन होगा, तो वो क्या करता है, रोटेशनल मोशन करता है। तो उस पर एक क्या लगता है, बलाघूर्ण लगता है। तो बलाघूर्ण हमें निकालना है यहाँ पे कि कितना होगा, तो वो बलाघूर्ण निकालेंगे, पूरा डेरिवेशन यहाँ पे आपको बता दूंगा मैं। इसी के साथ में लास्ट जो टॉपिक रहेगा इस लेक्चर का वो होगा work done on on an electric dipole. एक electric dipole को घुमाने के लिए कितना कार्य हमें करना पड़ेगा, तो वो हम यहाँ पे लास्ट टॉपिक इसका देखेंगे। ठीक है, तो उम्मीद है कि आज का जो लेक्चर है वो आप एंजॉय करेंगे। पिछला वाला लेक्चर आपने पूरा देखा होगा, तो जहां से आपको चार्ज क्या होता है, उसकी प्रॉपर्टीज क्या है, आ, मैंने आपको उसकी प्रॉपर्टीज बताई थी, जहां पे मैंने बताया था चार्ज कंजर्वेशन होता है, इनवेरिएंट होता है, और साथ ही साथ चार्ज जो होता है वो टू टाइप्स का हो सकता है, पॉजिटिव हो सकता है, नेगेटिव हो सकता है। लाइक चार्जेस जो होते हैं वो अट्रैक्ट और रिपेल करेंगे, अनलाइक चार्जेस जो होंगे वो एक दूसरे को रिपेल करेंगे। तो ये कुछ प्रॉपर्टीज हमने पिछले लेक्चर में देखी थी। साथ ही साथ मैंने आपको चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन भी आपको बताया था कि लीनियर हो सकता है, सरफेस हो सकता है और वॉल्यूम चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन हो सकता है। तो लेक्चर में आगे बढ़ते हैं, उससे पहले प्रीवियस लेक्चर देख लीजिएगा ताकि आपको वो जो भी डाउट्स है उससे रिलेटेड या फिर जो भी आपके टॉपिक्स है वो आपके वहां से कवर हो जाए। तो अब बात करते हैं यहाँ पे सबसे पहले टॉपिक की जिसका नाम है electric field. Electric field, field यहाँ पर देखो मैंने बताया था कि इलेक्ट्रिक या इलेक्ट्रो जब भी वर्ड आएगा तो हम समझेंगे वहां पे चार्ज, उसका जो सेंस लेंगे वो चार्ज से लेंगे। फील्ड का मतलब होता है एक रीजन, एक उसका क्षेत्र। तो अगर मैं यहाँ पे खड़ा हुआ हूं तो मैं कितना क्षेत्र यहाँ पे देख पा रहा हूं, कितना क्षेत्र मेरे अंडर में है, कितना मैं कवर कर पा रहा हूं, तो ये सब मेरा क्षेत्र है। ऐसे ही एक चार्ज जहां तक उसका प्रभाव है, जहां तक वो अपना प्रभाव डाल पा रहा है, वो उस चार्ज का क्षेत्र होगा। तो अगर हम फील्ड की बात कर रहे हैं, electric field की बात कर रहे हैं, तो इलेक्ट्रिक चार्ज का रीजन या इलेक्ट्रिक चार्ज का इफेक्ट जिस जिस पॉइंट पर हो रहा है वो सारा सारा क्षेत्र या सारा फील्ड उसका अपना फील्ड होगा, उसी को हम electric field कहेंगे। तो ये तो सामान्य भाषा में हो गया। अगर हम इसकी डेफिनेशन को देखें तो इसकी डेफिनेशन क्या हो सकती है, तो हम कहेंगे कि electric field is a region of space around a charge और अ सिस्टम ऑफ चार्ज।
within which other charged particle experience electrostatic force. तो एक चार्ज के चारों ओर का वह क्षेत्र या सिस्टम ऑफ चार्ज के चारों ओर का वह क्षेत्र, वह रीजन जहां पर कोई दूसरा एक चार्ज, अगर कोई दूसरा चार्ज हम लेके जाए तो वो एक इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स यानी कि स्थिर विद्युत बल का अनुभव करेगा, तो उस क्षेत्र को या उस रीजन को हम क्या कहेंगे, electric field कहेंगे। तो मैंने बताया था कि एक चार्ज के चारों ओर का या एक आवेश के चारों ओर का क्षेत्र जहां तक कोई दूसरा चार्ज एक बल का अनुभव कर रहा है तो वो पूरा क्षेत्र उसका है, अपना है, और वही क्या है, उसका electric field है। तो ध्यान रखिएगा, जिस चार्ज की इलेक्ट, के कारण वो फोर्स अनुभव कर रहा है वो electric field उसी चार्ज का होगा। जैसे यहां पर मान लेते हैं कि आठ माइक्रोकुलम, एट माइक्रोकुलम का एक चार्ज रखा हुआ है, इसके पास में एक चार्ज लाया गया तो यहां तक इसने कोई फोर्स का एक, को एक्सपीरियंस नहीं किया, लेकिन जैसे ही वो इस रीजन के अंदर एंटर किया उसने तो यहाँ पर एक फोर्स उसे लगा जो कि इस डायरेक्शन में था, ठीक है। तो इससे हमें यह पता चल गया कि अगर इसी की डायरेक्शन में फोर्स लग रहा है तो ये क्या है, एक अपोजिट चार्ज है, अनलाइक चार्जेस हैं। और साथ ही साथ फोर्स अगर वो एक्सपीरियंस कर रहा है चार्ज, इसका मतलब अब यहां से इसका एक फील्ड स्टार्ट हो गया है। तो ये फील्ड किसका है, ये एट माइक्रोकुलम वाले चार्ज का है, ना कि इस वाले चार्ज का, ठीक है। जिस चार्ज को हम लेकर आ रहे हैं अंदर उस चार्ज का फील्ड नहीं है, फील्ड किसका है, इस वाले चार्ज का है, जिसके कारण वो रीजन क्रिएट हुआ और उस रीजन में उसने फोर्स को एक्सपीरियंस किया दूसरे चार्ज ने। तो ध्यान रखिएगा, एक ही चार्ज की वजह से electric field होता है या एक particular charge, system of charge की वजह से electric field होता है। ओके, नाउ थियोरेटिकली अगर हम बात करें तो theoretically electric field extends up to infinite, but particle, अगर हम प्रैक्टिकली बात करें तो it is limited to a certain distance. अगर हम थियोरेटिकली बात करें तो हम यहाँ पे अगर uh, देखते हैं तो E is equal to होता है one upon four pi epsilon naught Q upon R square. Okay, ये फॉर्मूला हम बेसिकली electric field के लिए यूज करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वही सेम जैसे फोर्स था वो इस डिस्टेंस के स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल था, यहाँ पर भी आप देखेंगे electric field जो है वो क्या है, electric field को अगर समझेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये भी जो है वो डिस्टेंस के स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल निकल के आ रहा है। तो डिस्टेंस अगर इनफाइनाइट है तो अब जीरो हो जाएगा, तो ऐसा तो कुछ एग्जिस्ट करता नहीं है। मतलब अगर इसका रीजन देखें तो वन टू एन ये हो सकता है, यानी कि एक से लेके और एन तक कुछ भी आप ले लो, ठीक है, इनफाइनाइट से कम, तो यहाँ तक electric field एग्जिस्ट करेगा थियोरेटिकली। बट प्रैक्टिकली अगर हम बात करें तो इसका एक लिमिटेड रीजन होता है, यानी कि एक पर्टिकुलर डिस्टेंस के बाद, एक पर्टिकुलर रीजन के बाद, लिमिट के बाद ये electric field शो नहीं करेगा, या electric field की जो इंटेंसिटी है वो डिस्टेंस के साथ में धीरे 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 समाप्त होती रहेगी। जितना नजदीक होगा चार्ज के कोई भी पार्टिकल या कोई भी चार्ज, उतना ही electric field की स्ट्रेंथ ज्यादा होगी, जितना दूर जाओगे उतनी ही कम हो जाएगी, ठीक है।
अब बात करते हैं electric field स्ट्रेंथ और electric field इंटेंसिटी या फिर electric field इटसेल्फ। ओके, तो electric field स्ट्रेंथ हो या फिर electric field इंटेंसिटी हो या फिर electric field हो, ये तीनों एक ही चीजें हैं। जो भी आपसे कहा जाएगा तो आप एक ही डेफिनेशन या फिर एक ही उसके लिए जो सेंस है वो लेंगे। अब electric field स्ट्रेंथ जो होती है किसी भी पॉइंट पर, in electric field is a electrostatic force per unit positive charge. Positive charge यहां पर क्यों बोला गया? क्योंकि हम जब electric field लेते हैं तो जनरली जब electric field लिया जाता है तो उसको परखने के लिए, उसकी जांच करने के लिए हम एक टेस्ट चार्ज का यूज करते हैं। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा क्या लिखा मैंने, टेस्ट चार्ज। तो नाम से पता चल रहा है कि हम एक ऐसा चार्ज लेंगे जिससे हम टेस्ट कर सकें कि electric field है कि नहीं है। तो ये टेस्ट चार्ज इसलिए बोला जाता है क्योंकि ये हमें पता है कि ये पॉजिटिव होगा, ठीक है, और ऑलवेज क्या होगा, ये पॉजिटिव होगा क्योंकि हम ले रहे हैं, हम एज्यूम कर रहे हैं एक टेस्ट चार्ज, तो ये ऑलवेज क्या होगा, इसका नेचर पॉजिटिव होगा और साथ ही साथ इसका जो मैग्नीट्यूड होगा बहुत ही स्मॉल होगा, या फिर नेग्लिजिबल भी हम ले लेते हैं with respect to another charge, तो बहुत स्मॉल इसका मैग्नीट्यूड होता है, जिसकी वजह से हम क्या लेते हैं, इस टेस्ट चार्ज का यूज करते हैं electric field को परखने के लिए। ठीक है, तो टेस्ट चार्ज जो कि क्या होता है, पॉजिटिव होता है। पॉजिटिव हमने इसीलिए लिया क्योंकि हमें इसका नेचर पता रहे। तो एक हम पॉजिटिव चार्ज को अगर हम डिवाइड करते हैं, पॉजिटिव पॉजिटिव चार्ज से अगर हम फोर्स को डिवाइड करते हैं तो हमें क्या मिलता है, electric field स्ट्रेंथ मिल जाती है। तो हम कह सकते हैं electric force per unit positive charge क्या कहलाता है, electric field स्ट्रेंथ कहलाता है। ठीक है, तो इसको इस, कुछ इस तरीके से समझते हैं। हमारे पास एक चार्ज है Q प्लस Q है और यहाँ पर एक दूसरा चार्ज है Q नॉट. तो Q नॉट यहाँ पर क्या है, टेस्ट चार्ज है। तो मैंने जो बताया तो टेस्ट चार्ज मतलब जिससे हम ये टेस्ट कर रहे हैं कि electric field की स्ट्रेंथ कितनी है, है भी कि नहीं है। तो पॉजिटिव जो चार्ज होगा या फिर टेस्ट चार्ज जो होगा वो हम यहाँ पर यूज कर रहे हैं electric field की स्ट्रेंथ के लिए। तो अगर हम फोर्स की बात करें तो दोनों पॉजिटिव हैं, तो ये क्या करेगा, इसको रिपेल करेगा। इसी के साथ में अगर नेगेटिव चार्ज लेते हैं तो ये इसको क्या करेगा, अट्रैक्ट करेगा। ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, अट्रैक्शन हो रहा है, और इधर की तरफ क्या हो रहा है, रिपल्सन हो रहा है। ओके, इंपॉर्टेंट है, अगर अनलाइक चार्जेस है तो अट्रैक्शन ही होगा और अगर लाइक चार्जेस है तो रिपल्सन ही होगा, ये आप ध्यान रखेंगे। तो ये हो गया प्रतिकर्षण और ये हो गया आकर्षण। ओके, तो आकर्षण कब होगा, जब अट्रैक्ट अट्रैक्शन कब होगा, जब अनलाइक चार्जेस हैं। जब लाइक चार्जेस होंगे तो क्या हो जाएगा, रिपल्सन हो जाएगा। तो ये जो फोर्स अप्लाई हो रहा है, अगर हम इससे इसको डिवाइड कर दें इस चार्ज से, तब हमें क्या मिलेगा, electric field मिलेगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं electric field E vector is equal to limit del Q tends to zero F vector upon del Q, okay. तो ये क्या है, electric field स्ट्रेंथ है। electric field को हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं E vector is equal to F vector upon Q naught, या फिर हम लिख सकते हैं E vector is equal to one upon four pi epsilon naught Q upon R square और आर कैप। होप ये आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक है। तो electric field की जो स्ट्रेंथ होती है वो होती है one upon four pi epsilon naught Q upon R square. अगर वेक्टर फॉर्म में लिखेंगे तो E vector is equal to one upon four pi epsilon naught Q upon R square into R cap. R cap क्या है, एक यूनिट वेक्टर है। यूनिट वेक्टर क्या होते हैं, जिसका मैग्नीट्यूड वन होता है, ठीक है। यूनिट वेक्टर्स क्या होते हैं, जिनका मैग्नीट्यूड वन होगा, तो वो सभी क्या होंगे, यूनिट वेक्टर्स कहलाएँगे। अब इस यूनिट वेक्टर को अगर हम देखेंगे तो इस यूनिट वेक्टर को हम किस तरीके से निकालते हैं, तो R cap is equal to होता है R vector upon mod of R vector. तो यूनिट वेक्टर निकालने का यही तरीका है, यानी कि उसके वेक्टर को उसके मैग्नीट्यूड से अगर डिवाइड कर दे तो यूनिट वेक्टर आपको मिल जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे जो ये टेस्ट चार्ज है, the test charge is considered to be vanishingly small because its presence should not after the configuration of the charge. तो इसकी जो प्रेजेंस है, मैंने जब जैसे बताया था स्टार्टिंग में कि ये नेग्लिजिबल होता है, इसकी प्रेजेंस तभी तक हम एज्यूम करते हैं जब तक हमें electric field निकालना है। तो इसकी प्रेजेंस है या नहीं है उससे उस पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा दूसरे वाले चार्ज पर, ठीक है। And thus the electric field which is intended to be measured. तो इसकी वजह से हम क्या कर सकते हैं, electric field को मेजर कर सकते हैं। तो ये मुझे लगता है कि electric field आपका क्लियर हो गया होगा। अगर फिर भी इससे रिलेटेड कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स आपके लिए खुला हुआ है, वहां पे आप पूछ सकते हैं। तो electric field इंटेंसिटी क्या होती है, force per unit charge, positive charge, इसको हम electric field इंटेंसिटी कहते हैं। तो यहाँ से फॉर्मूला जो निकल के आएगा वो निकल के आएगा one upon four pi epsilon naught Q upon R square. अगर वेक्टर फॉर्म में लिखना है तो यहाँ पे आर वेक्टर लगा, ई वेक्टर लगा देंगे और यहाँ पे यूनिट वेक्टर आर कैप ले लेंगे इसके साथ में, ठीक है। आगे बात करते हैं कुछ इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की। सबसे पहले अगर क्यू नॉट हमने लिया है पॉजिटिव तो इसकी डायरेक्शन जो होगी electric field के अलोंग होगी, ठीक है। electric field जिस डायरेक्शन में है उसी डायरेक्शन में इसकी डायरेक्शन भी होगी, इसी, इसके मोशन की डायरेक्शन भी होगी। जैसे ये हमारे पास क्यू चार्ज है पॉजिटिव और यहाँ पर क्यू नॉट जो है वो भी पॉजिटिव है, तो electric field की डायरेक्शन जो होती है वो पॉजिटिव टू नेगेटिव होती है। ये इसको क्या कर रहा है, रिपेल कर रहा है, तो इसी डायरेक्शन में कर रहा है। तो along the direction of electric field इसकी डायरेक्शन होगी, ओके, क्योंकि इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स उसी डायरेक्शन में लग रहा है, उसको रिपेल कर रहा है। सेकंड पॉइंट नोट करेंगे, electrostatic force on the negatively charged particle will be opposite to the direction of the electric field. अगर नेगेटिव चार्ज है, जैसे हमने प्रीवियस स्लाइड में देखा था, तो यहां पर अगर ये नेगेटिव चार्ज है तो क्या होगा, क्यू नॉट को ये अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा, ठीक है। क्यू नॉट को क्या करेगा, अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा, और अगर ये अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा तो इससे क्या होगा, electric field की अपोजिट डायरेक्शन में क्यू नॉट की डायरेक्शन होगी, क्यू नॉट का मोशन होगा। तो क्यू नॉट जो है वो अपोजिट डायरेक्शन में मोशन कर रहा है। electric field की डायरेक्शन कहाँ है, इससे दूर, ठीक है, इसकी ओर होगी, तो यहाँ पे आ, जो है ये इसकी अपोजिट डायरेक्शन में, तो यहाँ पे लिख लेंगे नेक्स्ट स्लाइड में, electric force on the negatively charged particle, अगर क्यू नॉट नेगेटिव हो गया तो क्या होगा, will be opposite to the direction of the electric field, तो electric field की अपोजिट डायरेक्शन में हो जाएगा, ठीक है। Third point, electric field is the vector quantity whose magnitude and direction are uh, uniquely determined at every point and in a field. तो अगर फील्ड में हम किसी एक चार्ज को लेते हैं, ठीक है, या चार्ज की वजह से अगर हम electric field लेते हैं तो उसका जो फील्ड है वो डिटरमाइन होता है कि पॉजिटिव से निकलते हुए और नेगेटिव की ओर होगा, ठीक है। electric field की डायरेक्शन क्या होगी, ऑलवेज पॉजिटिव टू नेगेटिव होगी, नेगेटिव चार्ज, ठीक है, पॉजिटिव चार्ज से नेगेटिव चार्ज की ओर होगी। तो ये अंडरस्टूड है कि electric field में अगर हम कोई पॉइंट लेते हैं, कोई भी एक पार्टिकल के मोशन को डिटरमाइन करते हैं, उसका मोशन देखते हैं, तो उस पर किसी पर्टिकुलर पॉइंट पर जो डायरेक्शन होगी वो क्या होगी, फिक्स होगी, क्योंकि ये एक वेक्टर क्वांटिटी है, ठीक है। इसके बाद एसआई यूनिट की बात करें तो इसकी जो एसआई यूनिट होती है वो होती है न्यूटन पर कुलम। क्यों होती है, क्योंकि E is equal to हमने देखा था एफ अपॉन क्यू। एफ की जो यूनिट होती है वो होती है न्यूटन, क्योंकि फोर्स है, और क्यू क्योंकि एक चार्ज है तो इसकी यूनिट होती है कुलम। तो इसकी जो यूनिट हो गई वो क्या हो गई, वो हो गई न्यूटन पर कुलम, ठीक है। तो डेरिवेटिव यूनिट होती है इसकी, डेराइव की गई है क्योंकि ये एक फोर्स एंड कुलम को मिला के यानी कि चार्ज को मिला करके इसकी यूनिट बनी है। Now electric field due to point charge. अब हमें एक पॉइंट चार्ज की वजह से electric field का पूरा डेरिवेशन समझना है, तो हम यहाँ पे कंसीडर ये करेंगे कि हमारे पास एक पॉजिटिव चार्ज है जो कि थ्री डी में कहीं पे भी रखा हुआ है। थ्री डी मतलब थ्री डायमेंशन में एक्स वाई जेड, इसके ओरिजिन पर हमने मान लिया कि यहाँ पर एक चार्ज रखा हुआ है। इससे कुछ दूरी पर इस पॉइंट पर पी पर सपोज, जिसकी लोकेशन है X Y Z, X comma Y comma Z, यहाँ पर हमें electric field की इंटेंसिटी फाइंड करनी है, electric field फाइंड करना है। तो ये डिस्टेंस कितनी दे रखी है, आर वेक्टर, ये इसकी पोजीशन वेक्टर दे रखा है। पोजीशन वेक्टर यानी कि ये रिप्रेजेंट कर रहा है कि यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस कितनी है, इसका मैग्नीट्यूड अगर निकालोगे तो मॉड ऑफ आर वेक्टर, ठीक है। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, सबसे पहले इस फोर्स को एग्जर्ट, फोर्स एग्जर्ट कराने के लिए हमें एक टेस्ट चार्ज लेना पड़ेगा। तो हम ये मानेंगे कि इस पॉइंट पी पर एक टेस्ट चार्ज रखा हुआ है। टेस्ट चार्ज मैंने आपको बताया था, कहता क्या होता है ये परीक्षण आवेश, जो कि हम पॉजिटिव लेते हैं, कंसीडर अपने आप ही कर लेते हैं कि ये पॉजिटिव होगा, बहुत ही स्मॉल होगा, और साथ ही साथ इसको जो है वो हम नेग्लिजिबल भी ले लेते हैं with respect to other charge. ठीक है, हम केवल एक्सपेरिमेंट यानी कि किसी डेरिवेशन को प्रूव करने के लिए ही इसको यूज करते हैं, इसके अलावा इसका कोई काम नहीं है। तो यहाँ पर हमने फोर्स एग्जर्ट कराया, यानी कि इस क्यू की वजह से क्यू नॉट पर कितना फोर्स लगेगा, तो ये होगा F naught, F vector is equal to one upon four pi epsilon naught Q Q naught upon R square R cap. तो ये इतना फोर्स इस पे लगेगा, ठीक है, इतना ही फोर्स ये परीक्षण आवेश जो है वो इस पर अप्लाई करेगा। तो ये हो गया, इसको हम लिख सकते हैं क्या, one upon four pi epsilon naught Q Q naught upon R cube and R vector. ठीक है, आर क्यूब क्यों आया, क्योंकि मैंने बताया था आपको कि यूनिट वेक्टर जो होता है वो क्या होता है, R vector upon mod of R vector. Mod of R vector को हम क्या लिख सकते हैं, R vector upon R, simply R लिख सकते हैं। तो यहाँ पर आर स्क्वायर था और एक आर ये आ गया, तो मल्टीप्लाई हो जाएगी तो क्या बन जाएगा, ये आर क्यूब बन जाएगा, और यहाँ पे क्या आ रहा है साथ में आर वेक्टर, तो ये भी हम इसको लिख सकते हैं। Electric field स्ट्रेंथ, हमने देखा था कि electric field की जो स्ट्रेंथ होती है वो होती है E vector is equal to F vector upon Q naught. ठीक है, तो F vector upon Q naught electric field strength होती है। तो अगर हमें electric field फाइंड करना है यहां से, तो electric field कितना हो जाएगा, one upon four pi epsilon naught Q upon R cube और R vector. Is it clear? ठीक है, अब यहां से अगर हम देखेंगे तो हम इसको ये भी लिख सकते हैं, E vector is equal to one upon four pi epsilon naught Q upon R square into R cap. अभी मैंने बताया था क्योंकि आर कैप जो होता है वो आर वेक्टर अपॉन आर के इक्वल होता है, so we can write one upon four pi epsilon naught Q upon R square R cap. तो ये जो है electric field एक पॉइंट चार्ज की वजह से किसी पॉइंट पर कितना होगा, ये हमने यहाँ पे निकाला। ये इसका फॉर्मूला होता है, ये आपको याद रखना है। इसी फॉर्मूले की जरूरत पड़ेगी आपको न्यूमेरिकल को सॉल्व करने के लिए, जहां पर आपको वैल्यूज गिवन होगी चार्ज की, जहां पर आपको वैल्यू गिवन होगी डिस्टेंस की, कितनी डिस्टेंस पर आपको electric field फाइंड करना है, या फिर सुपरपोजिशन प्रिंसिपल जब हम पढ़ेंगे तो सिस्टम ऑफ चार्जेस जब रखे होंगे तब हम कैसे करते हैं ये भी हम समझेंगे। तो यहाँ पर आपको समझ में आ रहा होगा कि अगर चार्ज क्यू जो है वो जीरो से ज्यादा है यानी कि पॉजिटिव है, then the field is radially outward. तो जो फील्ड होगा वो क्या होगा, रेडियली आउटवर्ड होगा, यानी कि बाहर की तरफ होगा, बाहर की तरफ होगी इसकी डायरेक्शन। और अगर चार्ज क्यू जो है वो जीरो से कम है यानी कि नेगेटिव है, तब जो फील्ड होगा वो रेडियली इनवर्ड होगा। ये दोनों ही पॉइंट आप नोट कर लेंगे, रेडियली आउटवर्ड कब होगा, जब रेडियली इनवर्ड कब होगा, जब चार्ज की वैल्यू जीरो से ज्यादा होगी यानी कि पॉजिटिव होगा, उस टाइम पे रेडियली आउटवर्ड डायरेक्शन होगी electric field की। जब चार्ज जो है रेडियली क्यू की वैल्यू जीरो से कम होगी, नेगेटिव होगी, तो उस समय रेडियली इनवर्ड होगा।
नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं, electric field जो है, अगर हम इसको एक पूरे के पूरे कोऑर्डिनेट्स में समझें, सिस्टम में समझें, कई सारे चार्जेस रखे हुए हैं, तो उस चार्जेस के बेसिस पे हम क्या कह सकते हैं, जैसे यहाँ पर एक चार्ज है Q1, इससे कुछ डिस्टेंस पर है यहाँ पे Q2 here, यहाँ पर है माइनस क्यू थ्री, यहाँ पर है Q4 प्लस का, और यहाँ पर है माइनस क्यू फाइव। तो electric field जो है वो एक वेक्टर क्वांटिटी अपने को पता है। तो क्या होता है, वेक्टर क्वांटिटी की जो डायरेक्शन है वो अंडरस्टूड होती है। जैसे electric field है वो पॉजिटिव से नेगेटिव की ओर होगा, ये हमें पता है। तो अगर दो चार्जेस रखे हुए हैं जिसमें से एक पॉजिटिव है और एक नेगेटिव है, ठीक है, यहाँ पर इसको समझते हैं, ये है आपका सपोज टू माइक्रोकुलम और यहाँ पर ये सपोज हमारे पास है थ्री माइक्रोकुलम का, ठीक है। अब हमें पता है कि पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ डायरेक्शन होती है electric field की, तो positive to negative electric field की डायरेक्शन ये जो टू माइक्रोकुलम का चार्ज है इससे की वजह से कहाँ होगी, राइट साइड में, और जो नेगेटिव चार्ज है, नेगेटिव थ्री माइक्रोकुलम का चार्ज है, इसकी वजह से जो डायरेक्शन होगी वो क्या होगी, यहाँ पे अगर देखेंगे तो इसकी तरफ होगी, सॉरी, तो यहाँ से इसकी डायरेक्शन जो होगी वो इसकी तरफ होगी, यानी कि ये इसको अपनी तरफ ही अट्रैक्ट करेगा। तो ये जो है वो एक दूसरे को अपनी तरफ क्या करेंगे, अट्रैक्ट करेंगे। तो अगर मुझे किसी पॉइंट पर, पर्टिकुलर पॉइंट पर electric field फाइंड करना है, तो अब देखो इस पॉइंट पर electric field की डायरेक्शन क्या होगी, तो यहां से दूर की तरफ, इस तरफ, इस तरफ और नेगेटिव की तरफ, दोनों अगर इस पॉइंट पर मुझे electric field निकालना है तो electric field due to two microcoulomb plus electric field due to three microcoulomb, दोनों ऐड हो जाएंगे तो आपको electric field की डायरेक्शन मिल जाएगी, मतलब electric field की इंटेंसिटी मिल जाएगी कि कितनी होगी इस पॉइंट पर, अगर बीच में निकालना है तो। अगर पॉइंट यहां पर है सपोज, तो पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ तो इधर की तरफ जाएगा और नेगेटिव की ओर तो इधर की तरफ जाएगा, दोनों को माइनस कर देंगे तो electric field due to two microcoulomb minus electric field due to three microcoulomb charge, तो इसको हम माइनस करेंगे तो आपको electric field मिल जाएगा। मतलब आप समझ में आ गया, डायरेक्शन पे बहुत फर्क पड़ता है क्योंकि एक वेक्टर क्वांटिटी है, वेक्टर क्वांटिटी होने की वजह से इसकी डायरेक्शन जो होगी वो अंडरस्टूड होगी। हम साइन के साथ में वैल्यू यूज नहीं करते हैं चार्ज की जब न्यूमेरिकल सॉल्व करते हैं, क्योंकि हमें पता है कि इसकी डायरेक्शन क्या होने वाली है। ओके, तो फॉर्मूला यहाँ पे देख लीजिएगा, E vector is equal to one upon four pi epsilon naught Q upon x square plus y square plus z square की power three by two x i cap plus y j cap plus z k cap. ये जो ये लिखा हुआ है ये वाला टर्म, ये आर क्यूब को शो कर रहा है और ये इसका मैग्नीट्यूड है जो हमने इससे पहले वाली स्लाइड में देखा था। तो इससे पहले वाली स्लाइड आप देख लीजिए, यहाँ पे ये जो आर वेक्टर लिखा हुआ है, ये आर वेक्टर जो है वो क्या शो कर रहा है, ये इसके मैग्नीट्यूड को शो कर रहा है। आर जो लिखा हुआ है यहाँ पे ये क्या शो कर रहा है, इसके मैग्नीट्यूड को शो कर रहा है। तो हम इसका मैग्नीट्यूड जब लिखेंगे तो ये निकल के आएगा यहाँ पे R vector is equal to x i cap plus y j cap plus z k cap, यही है। तो इसका मैग्नीट्यूड निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, mod of r vector is equal to x square plus y square plus z square under root में। क्लियर है? तो अंडर रूट में क्या लिखते हैं, इसकी पावर कितनी हो गई, हाफ हो गई, x square plus y square plus z square की power one by two. Now अब इसको अगर हम क्यूब कर दें, इसका क्यूब कर दें तो क्या हो जाएगा, x square plus y square plus z square की पावर थ्री बाई टू। तो वही हमने यहाँ पे यूज किया है, आपको दिख रहा होगा। और आर वेक्टर की हमने जगह क्या यूज किया है, x i cap plus y j cap plus z k cap, ये यूज किया है। तो आप एक बार इसको देख लीजिए, ये आपको समझ में आ जाएगा, तो फिर बहुत ही ईजी है सब और ज़्यादा कुछ इसमें टेंशन बाजी है नहीं। तो आपको ये क्लियर हो गया कि आर वेक्टर जो है वो x i cap plus y j cap plus z k cap से हमने रिप्रेजेंट कर दिया है, डिनोट कर दिया है, यहाँ पे लगा दी उसकी वैल्यू। और इसका जो वेक्टर हमने लिया, इसका जो वेक्टर गिवन था उसका मैग्नीट्यूड निकाला तो वो कितना था, square root of x square plus y square plus z square. अगर हम यहाँ पे लिखेंगे इसको तो पावर में लिख सकते हैं x square plus y square plus z square की पावर वन बाई टू, और इसका क्यूब करेंगे तो ये हो जाएगा थ्री बाई टू पावर में, राइट। अब आते हैं सुपरपोजिशन प्रिंसिपल, जिसकी मैं बात कर रहा था स्टार्टिंग में। सुपरपोजिशन प्रिंसिपल मतलब कई सारे चार्ज हैं, अब ये कई सारे चार्ज मिलकर के एक चार्ज पर फील्ड अप्लाई कर रहे हैं या एक पॉइंट पर फील्ड अप्लाई कर रहे हैं, तो वो क्या होगा, या फोर्स अप्लाई कर रहे हैं तो वो फोर्स क्या होगा, ये हम समझेंगे सुपरपोजिशन प्रिंसिपल से। बहुत सारे चार्ज यानी कि सिस्टम ऑफ चार्ज है अब हमारे पास। तो यहाँ पर ये देख रहे होंगे, ये मैंने ब्लॉक लिया है, इस ब्लॉक में Q1, Q2, Q3, Q4, Q5, ये पाँच चार्ज रखे हुए हैं अलग-अलग पोजीशन पर। इनकी वजह से अगर मुझे electric field लेना है तो electric field, इलेक्ट्रिक फोर्स लेना है तो वो फोर्स की डायरेक्शन क्या होगी, तो F1 जो होगी, देखो तो ये Q1 है, Q1 Q2 पर फोर्स अप्लाई करेगा, Q2 Q1 पर फोर्स अप्लाई करेगा। हर एक चार्ज, जैसे मान लो अगर मैं इस वॉल पर या इस board पर फोर्स लगाता हूं तो एक्शन रिएक्शन लगेगा, ये भी उतना ही फोर्स मुझ पर लगाएगा। तो ये जो फोर्स मैं अप्लाई कर रहा हूं, तो मैंने इस पे फोर्स अप्लाई किया तो ये भी मुझ पे एक फोर्स अप्लाई कर रहा है, ठीक है। तो अगर एक चार्ज दूसरे चार्ज पर फोर्स अप्लाई कर रहा है तो वो वाला चार्ज भी पहले वाले चार्ज पर एक फोर्स अप्लाई करेगा, और कितना फोर्स अप्लाई करेगा, उतना ही करेगा जितना पहला वाला कर रहा है, ठीक है। एक्शन रिएक्शन जो प्रॉपर्टी आपने पढ़ी थी न्यूटन्स थर्ड लॉ में, वही अब यहाँ पे हम यूज कर रहे हैं। जैसे जितना फोर्स मैं इस पे लगाऊँगा इस board पर, उतना ही फोर्स ये board मुझ पे लगाएगा। ऐसे ही जितना एक चार्ज दूसरे चार्ज पर फोर्स अप्लाई कर रहा है, उतना ही फोर्स वो दूसरा वाला चार्ज पहले वाले चार्ज पर अप्लाई करेगा, ठीक है। क्योंकि हमें पता है कि force is perpendicular to multiple of या प्रोडक्ट ऑफ चार्जेस।
And square of inversely proportional to the square of these two charge, uh, distance between these two charges. Okay, इस पर ये डिपेंड करता है। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं the electrostatic force experienced by a charge due to other charge is the vector sum of the electrostatic force due to these other charges as if they are existing individually. अगर ये इंडिविजुअल चार्ज रखे हुए हैं तो ये क्या होता है, वेक्टर सम होता है। अगर मुझे फोर्स निकालना है किसी एक चार्ज की वजह से या एक चार्ज की वजह से बाकी चार्जेस पर निकालना है फोर्स, तो वो क्या होगा, वेक्टर सम होगा। वेक्टर सम का मतलब क्या होता है कि आपको अब डायरेक्शन भी ध्यान में रखनी है, ठीक है, उनके बीच कितने डिग्री का एंगल बन रहा है, मतलब उसके बीच में क्या डायरेक्शन है, वो आपको जरूर ध्यान रखनी है, तब आप इसको निकाल पाएंगे। देखो जैसे अगर हमें निकालना है यहाँ पे एफ वन निकालना है, एफ वन कहाँ पे है तो ये देखेंगे। देखो ये जो फोर्स चार्जेस थे वो कैसे रखे हुए थे, ये है क्यू वन, तो यहाँ पे रखा हुआ है क्यू वन, ठीक है, यहाँ पर था क्यू टू, ये वाला, तो ये क्यू वन और क्यू टू एक दूसरे पर फोर्स अप्लाई करेंगे, आई थिंक आपको पता है, तो ये फोर्स अप्लाई करेंगे एक दूसरे पर, दोनों पॉजिटिव नेचर के हैं तो एक दूसरे को क्या करेंगे, रिपेल करेंगे, तो ये इधर जाएगा और ये इधर जाएगा, मतलब एक दूसरे को क्या करेंगे, धकेलेंगे, एक दूसरे की, एक दूसरे से दूर दूर धकेलेंगे। ऐसे ही ये दोनों चार्जेस जो हैं वो अट्रैक्ट करेंगे तो ये इधर जाएगा, इसकी डायरेक्शन इधर होगी। ऐसे ही ये जो क्यू फोर है ये पॉजिटिव है तो ये क्या करेगा, इसको धकेलेगा तो ये इधर की तरफ जाएगा। ऐसे ही ये वाला जो क्यू थ्री वाला चार्ज है, ये क्यू थ्री वाला चार्ज जो है वो इसको क्या करेगा, अट्रैक्ट करेगा तो ये इधर आएगा। अब अगर हम इन सभी फोर्सेस को इकट्ठा करें तो ये जो एफ वन है ये इसका रिजल्टेंट निकल के आ रहा है, तो ये रिजल्टेंट क्या होगा, ये हो जाएगा F one two force due to charge one to charge two. एक चार्ज क्यू वन की वजह से क्यू टू पर कितना फोर्स लग रहा है, क्यू वन की वजह से क्यू थ्री पर कितना फोर्स लग रहा है, क्यू वन की वजह से क्यू फोर पर कितना, सॉरी, टू की वजह से वन पर कितना फोर्स लग रहा है, थ्री की वजह से वन पर कितना फोर्स लग रहा है, फोर की वजह से वन पर कितना फोर्स लग रहा है और फाइव की वजह से वन पर कितना फोर्स लग रहा है। तो इन सबको हमने क्या कर दिया, ऐड कर दिया। तो इसका जो सम है यानी कि वेक्टर सम है वो किसके इक्वल होगा, एफ वन वेक्टर के, यानी कि रिजल्टेंट यहाँ पे निकल के आएगा इस सिस्टम चार्ज की वजह से, ठीक है। तो इस प्रिंसिपल को क्या बोलते हैं, सुपरपोजिशन प्रिंसिपल बोलते हैं। तो इसका स्टेटमेंट नोट कर लेंगे। स्टेटमेंट क्या है, तो the electrostatic force experienced by a charge due to another charge, other charge is the vector sum of the electrostatic force due to these other charges as if they are existing individually. तो ये स्टेटमेंट आपको याद होना चाहिए, स्टेटमेंट की जरूरत नहीं है, बस ये फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए कि अगर ऐसा कुछ है तो हम इस तरीके से इसको निकालेंगे, ठीक है। तो one upon four pi epsilon naught summation of B is equal to one to N Q A Q B into R A vector minus R B vector upon R A vector minus R B vector का क्यूब, ठीक है, mod of R B R A vector minus R B vector का क्यूब।
तो यहाँ पर ए वन बी टू से लेके फाइव तक है, ओके। तो ये फॉर्मूला नोट कर लेंगे। तो ये था सुपरपोजिशन प्रिंसिपल। तो ये सुपरपोजिशन प्रिंसिपल बताता है कि बहुत सारे चार्जेस हैं तो वो एक चार्ज पर कितना फोर्स अप्लाई करेंगे ये हमें बताता है। कुछ बातें हैं जो इससे रिलेटेड आपको नोट कर लेनी चाहिए। पहला है कि the interaction must be on the charge which is which is to be studied due to other charges, and uh, second is the charge on which the influence due to other charge is to be found is assumed to be floating charge and other are uh, rigidly fixed. Example के लिए हम कह सकते हैं कि हमारे पास अगर एक पहला वाला चार्ज है जो कि फ्लोट कर रहा है and repelled away by Q2 and Q4 and attract toward the Q3 and Q5। तो यहाँ पे आप देख लीजिए एक चार्ज जो है ये Q1 जो कि फ्लोट कर रहा है, क्यों? क्योंकि ये जो Q3 and Q5 है ये तो इसको अट्रैक्ट कर रहे हैं अपनी तरफ, अपनी तरफ खींच रहे हैं, और ये जो Q2 and Q4 है ये दोनों क्योंकि लाइक चार्जेस हैं तो ये क्या कर रहे हैं, एक दूसरे को रिपेल कर रहे हैं। तो इसकी वजह से क्या कर रहा है, ये कहीं नहीं जा रहा है, ये मतलब फ्लोट कर रहा है, राइट। ये क्लियर हो गया होगा। ऐसे ही एक और example, the interaction between the other charges among themselves must be ignored, यानी कि Q23, Q2, 24, 25, 3 4, 3 5 and 4 5 are ignored. तो इनको हमने इग्नोर किया है क्योंकि हम एक ही पर निकाल रहे हैं, सब पर नहीं निकाल रहे, तो ये भी बहुत जरूरी है, ठीक है। तो ये I think ये आपको क्लियर हो गया होगा। उसके बाद superposition principle hold good for electric field also. Superposition जो है वो electric field के लिए भी बहुत अच्छा एक uh, अच्छी भूमिका निभाता है, क्योंकि इससे हमें जब फोर्स के बारे में पता चल रहा है तो फोर्स पर यूनिट चार्ज ही तो electric field है, तो अगर फोर्स निकल जाएगा तो electric field भी बहुत आसानी से हम यहाँ पे निकाल सकते हैं। अब आते हैं electric line of force पे, जो कि एक काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगर हम आगे फ्लक्स पढ़ेंगे तो इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्सेस की बहुत ज़्यादा जरूरत पड़ने वाली है, इसकी क्या क्या प्रॉपर्टीज हैं उनका हम यूज़ करेंगे आगे, ठीक है। बट यहाँ पे इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स को समझ लेते हैं। जैसे मैंने अभी बताया था कि अगर चार्ज रखे हुए हैं हमारे पास, सपोज हमारे पास पॉजिटिव चार्ज है और एक दूसरा नेगेटिव चार्ज है, तो electric field की डायरेक्शन जो होती है वो पॉजिटिव से निकलते हुए होती है, यानी कि outward from the positive charge and toward the toward the negative charge, negative charge की ओर आते हुए एंड पॉजिटिव चार्ज से दूर जाते हुए, ये electric field की डायरेक्शन होती है। तो हम यहाँ पे नोट कर सकते हैं an electric line of force is an imaginary straight. Imaginary straight का मतलब अभी मैं आपको समझाऊंगा, और curved path along which a unit positive unit uh, positive charge is supposed to move when free to do so in electric field. अब इसका मतलब समझेंगे। देखो हमारे पास अगर कोई एक चार्ज है, जैसे ये हमारे पास एक चार्ज Q है, पॉजिटिव चार्ज है, इसके चारों ओर मैंने बताया था कि एक रीजन क्रिएट होता है, मतलब एक ऐसा क्षेत्र जहां पर कोई दूसरा पॉजिटिव चार्ज एक फोर्स को एक्सपीरियंस करता है।
उस रीजन को क्या कहते हैं, electric field कहते हैं। अब यहाँ पर हमने एक टेस्ट चार्ज लिया क्यू नॉट, तो ये जो क्यू नॉट है ये क्या करेगा, इससे रिपेल होगा और रिपेल होते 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 जिस पाथ को वो फॉलो करेगा, ठीक है, इसके पास लेके आए, पास लाके हमने छोड़ दिया, तो पास लाके जब हमने छोड़ा तो ये किस पाथ को फॉलो कर रहा है, ये पाथ इसका क्या होगा, electric line of force होगा, होगा, ठीक है। इस पाथ को हम क्या कहेंगे, electric line of force. I hope ये क्लियर हो गया, क्योंकि हम इसको इमेजिन कर रहे हैं इसीलिए ये इमेजिनरी, अ, स्ट्रेट लाइन भी हो सकती है, कर्व्ड लाइन भी हो सकती है। तो स्ट्रेट और कर्व्ड लाइन ये हो सकती है इमेजिनरी, बिकॉज ये हमें दिखती नहीं है। जहाँ पर, जहाँ जहाँ पर वो जो पॉजिटिव टेस्ट चार्ज है वो मोशन कर रहा है, वो, अ, गति कर रहा है, वो अपनी पाथ कवर कर रहा है, जिस रास्ते पर वो चल रहा है वो रास्ता ही क्या है उसका इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स को बताता है। क्योंकि ये दिखता नहीं है इसीलिए क्या है इमेजिनरी और स्ट्रेट, इमेजिनरी स्ट्रेट और कर्व्ड लाइन है, ठीक है। तो ये नोट कर लीजिएगा इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स के लिए। And electric line of force to do, uh, do not physically exist but they represent a real situation. ये फिजिकली तो एग्जिस्ट नहीं करती बट रियल सिचुएशन को ये क्या करती है, रिप्रेजेंट करती है। जैसे हमारे पास एक, uh, स्ट्रेट लाइन है तो ये electric field की डायरेक्शन को शो कर रहा है और ये इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स है, ठीक है। तो electric line of force basically हम electric field की डायरेक्शन को शो करने के लिए ही लेते हैं। एक हमारे पास कर्व्ड है तो इस पे कोई भी पॉइंट अगर हमने लिया तो इस पे टेंजेंट जब हम लेंगे तो ये टेंजेंट शो कर रहा है electric field को। तो कर्व्ड पर कोई पॉइंट हमने लिया, उस पर टेंजेंट ले लिया, तो वो जो टेंजेंट लाइन होगी उसकी डायरेक्शन शो करेगी इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स को, ठीक है। तो basically tangent on a curved line shows electric line of force, right. इसी के साथ में electric line of force due to point charge, एक चार्ज की वजह से, एक बिंदु आवेश की वजह से अगर हमें इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स को रिप्रेजेंट करना है तो यहाँ पर हम देखते हैं, जैसे ये Q is greater than zero लिखा हुआ है। ग्रेटर देन जीरो का मतलब हो गया कि Q की वैल्यू पॉजिटिव है, अंडरस्टूड है ये, Q की वैल्यू पॉजिटिव है इसीलिए ग्रेटर देन जीरो है। तो अब यहाँ पे हमने क्या लिया, ग्रेटर देन जीरो लिया, तो आप यहाँ पे एरो का साइन दे सकते हैं, वो क्या है, away from the positive charge. तो पॉजिटिव चार्ज से दूर की ओर है, Q से दूर की तरफ है, दूर की तरफ भाग रहा है, ठीक है, पॉजिटिव से दूर की तरफ भाग रहा है। तो इसका मतलब ये हो गया कि away, away from positive charge, right. अब यहां पर है Q is less than zero, less than zero का मतलब हो गया कि अब ये क्या है, कम है, नेगेटिव है, तो ये क्या हो गया, इसकी तरफ आ रहा है। आप देखोगे अगर इसकी डायरेक्शन देखोगे तो ये टुवर्ड्स द चार्ज है, तो यहाँ पे लिख सकते हैं toward the charge, okay, right. अब ये डायरेक्शन आप यहाँ पे देख सकते हैं कि अगर पॉजिटिव है तो बाहर की ओर निकलेगा, और electric field की डायरेक्शन बाहर की तरफ होगी, दूर की तरफ चार्ज से, और अगर नेगेटिव चार्ज है तो चार्ज की ओर electric field की डायरेक्शन होगी। तो represent, uh, of the electric field in terms of the field vector, the size of the arrow represent the strength of electric field. तो electric field स्ट्रेंथ जो होती है, जैसे जैसे चार्ज के नजदीक आते हैं वैसे वैसे electric field स्ट्रेंथ बढ़ती है। चार्ज से जितना दूर आप जाओगे electric field स्ट्रेंथ कम होगी, ठीक है, ये नोट कर लेना। उसके बाद यहां पर हम बात करते हैं नेक्स्ट, ठीक है, तो ये हमने नोट कर लिया। अब बात करते हैं यहाँ पे electric line of force due to a pair of equal and unlike charges. Equal and unlike charges का मतलब क्या हो गया? इक्वल मतलब होता है उनका मैग्नीट्यूड, ठीक है, मैग्नीट्यूड इक्वल है, यानी कि एक दो माइक्रोकूलम का चार्ज है तो दूसरा माइनस दो माइक्रोकूलम का चार्ज है, तो ये इक्वल मैग्नीट्यूड में इक्वल है और इनकी जो साइन है वो क्या है, अपोजिट है, तो इसको बोलते हैं equal and unlike, equal and unlike charges. और दूसरा हम पढ़ेंगे इक्वल एंड लाइक चार्जेस। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि एग्जाम में ये सब पूछे जाते हैं कि कैसा होगा फिगर, मतलब कौन सा इनमें से सही है विद्युत परिपथ के लिए या विद्युत बल रेखाओं के लिए कौन सा जो चित्र है वो सही है। तो यहाँ पर अगर देखिए इक्वल एंड अनलाइक चार्जेस हैं तो electric field की जो डायरेक्शन होगी वो क्या होगी, पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ दिख रही होगी आपको। तो डायरेक्शन ये है, पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ, यहां से पॉजिटिव से बाहर की तरफ निकल रही है तो अंततः ये जाएगी कहां पे होके, नेगेटिव की तरफ। तो इस तरीके से पूरा एक जाल बन जाएगा। तो पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ इसकी, इसकी डायरेक्शन होगी। और अगर हम यहाँ पे देखेंगे दोनों समान है तो पॉजिटिव यहाँ पे क्या हो रहा है, रिपेल हो रहा है, ये दोनों मिल नहीं रहे आपस में, ये मिलेंगे नहीं, मिलेंगे नहीं, इसका मतलब क्या हो गया, पॉजिटिव है एक, दूसरा क्या है, दूसरा भी पॉजिटिव है, तो दोनों एक दूसरे को क्या करने चाहिए, रिपेल करने चाहिए। तो electric line of force जो है वो क्या हो जाएगी, रिपेल हो जाएगी, यानी कि वो आपस में मिलेगी नहीं, क्लोज पाथ एक नहीं बनाएंगी। तो ये आपस में नहीं मिल रही है, आपको दिख रहा होगा यहाँ पे। तो ये भी दूर की तरफ है पॉजिटिव चार्ज से, ये भी दूर की तरफ है, पॉजिटिव चार्ज की ओर नहीं आ रही है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं electric line of force contract length wise to represent the attraction between two unlike charges and, uh, electric line of force exert lateral pressure to the represent repulsion between the like charges. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इंटेंसिटी सबसे ज्यादा होगी। ये जो मैंने, आ, ये वाला पाथ बनाया है आपको दिख रहा होगा, यहाँ पर इंटेंसिटी जो है electric field की बहुत ज्यादा है क्योंकि सघन है, तो जो डेंस पार्ट होता है इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स में, अगर हम डेंस पार्ट देखेंगे तो वहां पर इलेक्ट्रिक फोर्स इंटेंसिटी बहुत ज्यादा होगी, और अगर रेयरर पार्ट है, यहाँ पे विरल है, मतलब बहुत दूर दूर है इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स, तो वहां पे electric field इंटेंसिटी कम होगी, ठीक है। तो ये जनरल सी बात है, आपको पता होनी चाहिए कि जहां पर ज्यादा लोग इकट्ठे हैं वहां पे क्षेत्र ज्यादा होगा उनका, वहां पे उनकी संख्या अगर संख्या अगर ज्यादा है, डेंस इलाका है, तो वो ज्यादा शक्तिशाली होगा। तो वैसे ही ये यहाँ पे भी है। तो यहाँ पे जो इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स जहाँ पे भी आपको ज़्यादा दिख रही है, घनी घनी दिख रही है, पास पास दिख रही है, वहाँ पे इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स, वहाँ पे electric field की इंटेंसिटी ज़्यादा होगी, ठीक है, अंडरस्टूड है ये। उसके बाद आते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक पर, जिसका नाम है electric line of force due to a uniform field. एक यूनिफॉर्म फील्ड है, उसकी वजह से अगर हमें इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स देखना है, उसकी इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स की अगर हम बात करेंगे तो हम कैसे करेंगे, कैसे रिप्रेजेंट करेंगे। तो कभी भी अगर यूनिफॉर्म फील्ड है, यूनिफॉर्म का मतलब हो गया कि हर एक पॉइंट पर एक समान, तो जब भी हमें यूनिफॉर्म फील्ड को रिप्रेजेंट करना होता है तो हम पैरेलल लाइन से शो करते हैं। किससे? समांतर रेखाओं से। तो हम किसका प्रयोग करते हैं? समांतर रेखाओं का प्रयोग करते हैं या फिर पैरेलल लाइन का यूज करते हैं। तो ये जो पैरेलल लाइन आपको दिख रही है, ये जो मैंने यहाँ पे आपको दिख रही है ये लाइंस, ये लाइंस शो कर रही हैं electric line of force uniform है, ठीक है। ये जो uniform electric line of force है उसको रिप्रेजेंट कर रहा है। तो कभी भी अगर यूनिफॉर्म electric field को शो करना हो आपको तो आप पैरेलल लाइंस ले लीजिएगा, समांतर रेखाएं ले लीजिएगा, तो आप आसानी से उसको रिप्रेजेंट कर पाएंगे। उसके बाद आता है properties of electric line of force. तो इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स की क्या क्या प्रॉपर्टीज हैं इसको हम समझ लेते हैं। तो पहली प्रॉपर्टी क्या है, तो वन बाई वन हम डिस्कस करेंगे, एक एक प्रॉपर्टी को मैं आपको समझाते हुए चलूंगा, आप इसको नोट करते रहना। अपने notes जितने ज़्यादा स्ट्रांग बनाएंगे, जितना ज़्यादा आप अपनी तरफ से कोशिश करेंगे, उतना ही ज़्यादा आप सीख पाएंगे और उतने ही ज़्यादा मार्क्स आप गेन कर सकते हैं, ठीक है। तो पहला पॉइंट यहाँ पे आता है, पहली प्रॉपर्टी इसकी ये है कि electric line of force are imaginary line, जिसको हम डिस्कस कर चुके हैं कि ये काल्पनिक रेखाएं होती हैं, इसका वास्तविक वास्तविकता से कोई लेना देना नहीं होता, तो ये क्या है, काल्पनिक है, ठीक है, इमेजिनरी लाइंस होती हैं ये। तो हम केवल एक सोच सकते हैं कि इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स ऐसी होंगी देखने में, इस डायरेक्शन में चलेंगी, वास्तव में ऐसी चलती हुई दिखाई नहीं देती है कि एक कोई टेस्ट चार्ज चल रहा है और वो अपने पीछे लाइन बनाते हुए चल रहा है, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। तो ये इमेजिनरी लाइंस होती हैं। सेकंड है कि unit positive charge placed in in electric field tends to follow a path along the field line if it is free to do so. अगर electric field में किसी टेस्ट चार्ज को हम उसको घूमने के लिए छोड़ दें, स्वतंत्र छोड़ दें, तो वो एक पाथ को फॉलो करेगा, जिस पाथ को वो फॉलो करता है वही electric field लाइन होती है या इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स होती है, ठीक है। जो मैंने बताया था कि अगर टेस्ट चार्ज को electric field में खुला छोड़ दें, क्योंकि बहुत स्मॉल होता है, वो फोर्स का को एक्सपीरियंस करेगा बहुत ही तेजी से के साथ में, तो वो जो फोर्स एक्सपीरियंस करेगा उसकी वजह से वो क्या हो जाएगा, वो उससे दूर भागने लगेगा, और दूर भागेगा तो किसी एक पाथ को तो चूज करेगा ही, जिस पाथ पर वो चलेगा वही इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स होंगी या विद्युत बल रेखाएँ होंगी, ठीक है। तो ये एक इमेजिनरी होती है, टोटली इमेजिनरी होती है, कोई इससे वास्तविकता से कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। वो कहते हैं ना कि ये घटना, अ, काल्पनिक है, इसका वास्तविकता से कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। अगर किसी वास्तविकता से इसका संयोग पाया जाता है तो इसे मात्र एक संयोग कहा जाएगा, अगर इसका लिंक पाया जाता है। तो आगे हम बात करते हैं थर्ड पॉइंट की। तो electric line of force emanate from positive charge to terminate on negative charge. जैसे मैंने बताया था कि पॉजिटिव चार्ज से निकलती हैं और टर्मिनेट होती है किसकी तरफ, नेगेटिव चार्ज की ओर टर्मिनेट होती हैं, नेगेटिव चार्ज की ओर जाती हैं। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है कि अगर आपको कभी भी electric field फाइंड करना होगा, चाहे वो एक्सिस पर फाइंड करना हो चाहे वो नॉन एक्सिस पोजीशन पर फाइंड करना हो, तो आप ये चीज ध्यान रखेंगे कि electric field की डायरेक्शन क्या होती है। डायरेक्शन अगर आपके दिमाग में है कि पॉजिटिव से नेगेटिव की ओर होती है हमेशा, तो आपको कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, आप आसानी से electric field की डायरेक्शन निकाल सकते हैं। मैग्नीट्यूड के लिए तो फॉर्मूला पता ही है कैसे निकालना है, बट डायरेक्शन आपको पता होगी तो आप ये प्लस माइनस कर पाओगे कि अगर सेम डायरेक्शन में है तो प्लस करना है और अगर अपोजिट डायरेक्शन में है तो माइनस करना है। अगला यहाँ पे होगा fourth point, the tangent to an electric field line at any point give the direction of the electric field at that point. अगर हम यहाँ पे किसी एक कर्व्ड पे कोई एक पॉइंट लेते हैं तो उस पर अगर मैं टेंजेंट देखूँगा तो टेंजेंट लाइन उस पर्टिकुलर पॉइंट पर electric field लाइन की डायरेक्शन को शो करेगी या electric field की डायरेक्शन को शो करेगी। तो ये फोर्थ पॉइंट हमें बता रहा है। इसके बाद फिफ्थ पॉइंट, उम्मीद है कि चारों पॉइंट आपको क्लियर हो गए होंगे। इसको एक बार और रिवाइज करवा दूँगा। फिफ्थ पॉइंट देखते हैं। फिफ्थ पॉइंट क्या है? Two electric line of force can never cross each other. If they do so then the point of interaction there will be two tangents. It means there are two values of electric field at that point which is not possible. तो इसका मतलब यह है कि इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स जो होती है वो कभी इंटरसेक्ट नहीं करेंगी, मतलब एक दूसरे को कट नहीं करेंगे, एक दूसरे को नहीं काटेंगे किसी भी पॉइंट पर। क्यों है ऐसा? क्योंकि हमें पता है कि जो टेंजेंट लाइन होती है वो electric field की डायरेक्शन को शो करती है। अभी जस्ट ऊपर वाले पार्ट में हमने देखा था फोर्थ पॉइंट में कि electric field लाइन को शो, electric field की डायरेक्शन को शो करती है किसी कर्व पर अगर हम पॉइंट लेते हैं उस पर टेंजेंट लाइन। तो अगर वो कट करेंगी, टेंजेंट लाइन आपस में कट करेंगी, तो ये जो कट पॉइंट है, इंटरसेक्शन पॉइंट है, यहाँ पर दो टेंजेंट लाइन हो सकती हैं। अब दो टेंजेंट लाइन होने का मतलब यह है कि इसकी दो डायरेक्शन हो जाएँगी electric field की, एक डायरेक्शन ये हो गई और एक डायरेक्शन ये हो गई।
which is not possible. एक ही पॉइंट पर electric field की दो डायरेक्शन नहीं हो सकती। भाई टेस्ट चार्ज तो एक ही है, तो टेस्ट चार्ज अगर एक है तो वो दो डायरेक्शन में कैसे चलेगा? जैसे मैं अकेला हूं तो मैं एक साथ दो दिशाओं में कैसे चलूंगा? तो कोई भी इंसान जब एक साथ दो दिशाओं में नहीं चल सकता तो एक पार्टिकल दो दिशाओं में एक साथ कैसे चल सकता है? तो ये पॉसिबल नहीं है, ये इम्पॉसिबल बात है, विच इज नॉट पॉसिबल। इसीलिए कभी भी फील्ड लाइन जो होती है वो एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करेंगी किसी भी पर्टिकुलर पॉइंट पर, ठीक है। तो इसका ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये वाला पॉइंट सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट। बहुत सारे क्वेश्चंस इससे पूछे जाते हैं, कई बार एमसीक्यूज में ये क्वेश्चन आ जाता है, कई बार आ, आ, आपका डेरिवेटिव पार्ट में भी इसको यूज कर लिया जाता है। Further, electric field belong a vector quantity, there can be only one resultant field at given point represented by the tangent at that point for the given line, line of force. तो ये मैंने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है, तो ये आपको पता होगा कि electric field is a vector quantity and उस पर्टिकुलर पॉइंट पर जो electric field की फोर्स लाइन है वो electric field की डायरेक्शन को शो करती है, ठीक है। ठीक है, फिर आगे बढ़ते हैं और, और नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं क्या है। तो अगली स्लाइड में यहाँ पे सिक्स पॉइंट इसका आता है कि electric line of force are closer where the electric field is stronger and the lines spread out where the electric field is weaker. तो जहां पर ये सघन होंगी, जहां पर ये पास पास होंगी, वहां पर electric field स्ट्रांग होगा। जैसे मैंने बताया था कि अगर कई लोग इकट्ठे हैं एक साथ तो उनकी शक्ति ज़्यादा होगी, उनकी इंटेंसिटी ज़्यादा होगी, उनकी सामर्थ्य ज़्यादा होगी। और अगर दूर दूर हैं, मतलब फैले हुए हैं, तो कि आसानी से उनको तोड़ना या फिर एक दूसरे को मार के निकल जाओ, कोई किसी को मतलब ही नहीं है, ठीक है। तो वही है कि अगर इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स दूर दूर हैं तो बहुत कमज़ोर होंगी, और अगर पास पास हैं तो वो क्या होंगी, बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होंगी, ठीक है। तो ये पॉइंट आप नोट कर लेंगे। जैसे यहाँ पे आप देख रहे होगे ये पास पास है, यहाँ पर आप देख रहे होगे दूर दूर है, तो ये जो है वो ज़्यादा है और ये कम है। इसी के साथ में ये देखिए seventh point, electric line of force are perpendicular to the surface of a positive और नेगेटिव चार्ज बॉडी। तो पॉजिटिव चार्ज, पॉजिटिव या नेगेटिव चार्ज अगर कोई बॉडी है तो इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स जो होती है वो ऑलवेज उसके परपेंडिकुलर होती है। जैसे ये है, ये एक शीट है, इस शीट पर पॉजिटिव चार्ज है तो इसके परपेंडिकुलर लाइन ये निकल रही है। ऐसी ये कोई नॉन यूनिफॉर्म बॉडी है जिस पर पॉजिटिव चार्ज है तो इससे परपेंडिकुलर, ये डायरेक्शन इससे परपेंडिकुलर, ये टेंजेंट इससे perpendicular, tangent perpendicular, tangent perpendicular, tangent perpendicular. तो ऑलवेज क्या होता है, परपेंडिकुलर होती है उस पर्टिकुलर बॉडी के, उस चार्ज के, ठीक है। नेक्स्ट है electric line of force contract length wise to represent the attraction between two like charges. तो लेंथ वाइज ये रिप्रेजेंट करती हैं कि ये दो पॉजिटिव अगर चार्ज है तो अनलाइक चार्जेस हैं, तो अनलाइक चार्जेस के बीच में क्या होगा, अट्रैक्शन होगा, तो लेंथ उनकी क्या होगी, कम होगी, ठीक है। लेंथ वाइज रिप्रेजेंटेशन आप उससे निकाल सकते हैं। तो अगर अट्रैक्शन हो रहा है, अट्रैक्शन में क्या होगा, चार्ज एक दूसरे के पास आएंगे क्योंकि वो अट्रैक्ट करेगा एक दूसरे को, तो उससे क्या हो जाएगा, उसकी लेंथ कम हो जाएगी। ऐसे ही यहाँ पे electric line of force exert lateral pressure to represent repulsion between two like charges. तो अगर electric line of force जो है वो एक लेटरल प्रेशर अप्लाई कर रही है तो ये रिप्रेजेंट करेगा कि जो चार्जेस हैं वो लाइक चार्जेस हैं, जिससे वो क्या हो रहा है, एक दूसरे को रिपेल कर रहे हैं, ठीक है। जैसे हमने देखा था यहाँ पे लाइक चार्जेस थे तो ये अट्रैक्ट कर रहे थे एक दूसरे को, ठीक है। इससे क्या होता है, इसकी लेंथ आप देखेंगे कि क्या है, कम है। यहाँ पर लेंथ बढ़ गई क्योंकि यहाँ पर क्या है, अनलाइक चार्जेस हैं, तो यहाँ पे एक लेटरल प्रेशर अप्लाई हो रहा है। ओके, नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं, नेक्स्ट पॉइंट पर आते हैं अपने। तो टेंथ पॉइंट है इसका, प्रॉपर्टी है, the number of lines per unit cross sectional area perpendicular to the field line directly proportional to the magnitude of intensity of electric field in that region. तो नंबर ऑफ जो line per unit cross sectional area है, per unit cross sectional area का मतलब ये हो गया कि ये अगर एक कोई शेप है तो इसका क्रॉस सेक्शनल एरिया होता है ये, ये वाला, ठीक है, क्योंकि इसी पार्ट से ये मिलकर बना हुआ है, तो ये इसका क्या हो गया, क्रॉस सेक्शनल एरिया हो गया, यानी कि पाई आर स्क्वायर। ओके, तो ये क्रॉस सेक्शनल एरिया जो भी होगा, जो भी शेप है, हमें नहीं पता कैसी शेप है, तो उस शेप के लिए, पर्टिकुलर शेप के लिए जो क्रॉस सेक्शनल एरिया उसका होगा, per unit cross sectional area पर जितनी नंबर ऑफ फील्ड लाइन होगी वो प्रोपोर्शनल होगी electric field की इंटेंसिटी के, ठीक है। तो del N over del A is directly proportional to E, right. Del N over del A is directly proportional to E, E is a electric field, ठीक है। तो ये ध्यान रखेंगे, number of field line per unit cross sectional area perpendicular to the field lines is directly proportional to the magnitude of intensity of electric field in that region. Next point है, electric field, electric line of force do not pass through the conductor, hence the interior of the conductor is free from the influence of the electric field. तो किसी भी कंडक्टर के अंदर से electric line of force pass नहीं हो सकती है। रीजन उसके पीछे क्या है? उसके पीछे रीजन ये है कि यहां तक जैसे ये पॉजिटिव प्लेट है, ये पूरा कंडक्टर है, ठीक है, तो इस पूरे कंडक्टर में अगर देखेंगे तो ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है, तो नेगेटिव की वजह से ये वाले जो हॉलो पार्ट है यहाँ पर क्या हो जाएगा, एक आ, कह सकते हैं कि अपोजिट चार्ज, एक इंडक्शन इफेक्ट लगेगा, और नेगेटिव की वजह से यहाँ पे पॉजिटिव और पॉजिटिव की वजह से यहाँ पे नेगेटिव आ जाएगा, जिससे एक शील्ड बन जाएगी। क्या बन जाएगी? एक शील्ड बन जाएगी, जिसको बोलते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक शील्ड।
क्या बोलते हैं जिसको? इलेक्ट्रोस्टैटिक शील्ड। तो इस शील्ड की वजह से वो क्या हो जाएगा, एकदम रजिस्ट हो जाएगा वो पाथ, और उस पाथ पर कोई भी electric field लाइन नहीं होगी। नेक्स्ट है electric line of force can pass through the insulator. Insulator से electric field लाइन ऑफ, जो electric line of force है वो पास हो सकती है, कंडक्टर से नहीं होती है। ओके, नाउ नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं जिसका नाम है electric dipole. So what is the meaning of electric dipole? Dipole के बारे में मैंने फर्स्ट uh, लेक्चर में भी थोड़ा सा बताया था, तो अब हम इसको डिटेल में कवर करेंगे। तो dipole का मतलब होता है दो ध्रुव, डाई का मतलब होता है दो, ठीक है, और पोल का मतलब होता है ध्रुव यानी कि सिरे, ध्रुव या सिरे। तो अगर किसी भी एक सिस्टम के दो सिरे हैं, एक ऐसा सिस्टम जिसमें दो सिरे हैं या दो अलग-अलग तरीके के चार्जेस हैं जिनका नेचर अलग है लेकिन मैग्नीट्यूड सेम है, ठीक है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, dipole बोलते हैं, राइट। जिनका मैग्नीट्यूड सेम हो, सेम हो लेकिन उनका नेचर अलग-अलग हो, एक पॉजिटिव हो दूसरा नेगेटिव हो, तो हम कह सकते हैं electric dipole is a pair of equal and opposite charges separated by a very small distance, जो कि बहुत ही कम दूरी से सेपरेट होते हैं। तो इस प्रकार के सिस्टम को हम क्या कहते हैं, electric dipole कहते हैं। तो एक ऐसा सिस्टम जिसमें दो इक्वल और अपोजिट चार्जेस बहुत ही कम दूरी पर रखे हों, तो इस प्रकार के सिस्टम को हम क्या कहते हैं, electric dipole कहते हैं। So the electric field uh, produced by dipole is known as electric dipole. Okay, electric field produced by a dipole is known as dipole field. तो वो एक dipole field कहलाता है। जब एक dipole की वजह से electric field जनरेट होता है, प्रोड्यूस होता है, तो उसको dipole field कहते हैं, electric dipole field कहते हैं। तो electric dipole moment is a vector quantity used to measure strength of an electric dipole. Electric dipole moment जो है वो एक वेक्टर क्वांटिटी है जिसका यूज हम किस लिए करते हैं, strength of electric dipole. Electric dipole की जो स्ट्रेंथ है उसको मेजर करने के लिए हम electric dipole मोमेंट को मेजर करते हैं, जिसका जो फॉर्मूला होता है वो होता है P is equal to Q into two L. ये जो टू एल है वो दो चार्जेस के बीच की डिस्टेंस है। ये टू एल क्यों लेते हैं, वजह क्या है इसके पीछे? देखो ये माइनस क्यू लेते हैं, ये प्लस क्यू लेते हैं। तो ऐसा कहा जाता है कि ये ओरिजिन के इस तरफ नेगेटिव होता है, तो एल डिस्टेंस पर ये क्या है, नेगेटिव चार्ज है ओरिजिन से, और एल डिस्टेंस पर ये पॉजिटिव चार्ज है। तो टोटल डिस्टेंस इनके बीच की क्या हो गई, टू एल हो गई। तो जनरली हम टू एल लेते हैं, ऐसा नहीं है कि हम ए बी आर या फिर ये नहीं ले सकते, लेकिन एक अपने डेरिवेशन को एक और इजी समझने के लिए हम यहाँ पे डिस्टेंस जो है वो टू एल ले लेते हैं, ठीक है।
तो P is equal होता है Q into two L और आई कैप इसलिए लिया है क्योंकि ये एक्स एक्सिस के अलोंग लिया है, वाई कैप भी हो सकता है, जे जे कैप भी हो सकता है, के कैप भी हो सकता है, ठीक है। वो डिपेंड करता है कि हम किस एक्सिस के अलोंग ले रहे हैं। तो Q into two L into I cap. So the magnitude of electric dipole moment is produced of magnitude of either charge and the distance between the two charges, ठीक है। तो product of magnitude of either charge, दोनों चार्ज में से किसी का ही मैग्नीट्यूड ले लो क्योंकि दोनों का मैग्नीट्यूड सेम है। तो चार्ज का मैग्नीट्यूड और उनके बीच की डिस्टेंस का जो प्रोडक्ट होता है वो क्या होता है, electric dipole मोमेंट के इक्वल होता है। तो direction is from negative to positive, इसकी डायरेक्शन क्या होती है, नेगेटिव से पॉजिटिव होती है। electric field की डायरेक्शन आपने देखी थी, वो थी पॉजिटिव से नेगेटिव। electric dipole मोमेंट की डायरेक्शन अगर कोई आपसे पूछेंगे तो नेगेटिव से पॉजिटिव होती है, थोड़ा सा ध्यान रखेंगे, अपोजिट है ये, ठीक है। ऐसा यूनिट जो होती है इसकी क्या होती है, कुलम मीटर होती है, क्योंकि हमने देखा यहाँ पे ये क्या है, कुलम चार्ज है, तो चार्ज की जो यूनिट होती है वो क्या होती है, कुलम होती है। और जो टू एल है वो क्या है, एक डिस्टेंस है, डिस्टेंस की यूनिट क्या होती है, मीटर होती है। तो कुलम मीटर इसकी क्या हो गई, एक यूनिट हो गई, ऐसा ही यूनिट हो गई जो कि हम जनरली यूज करेंगे, ठीक है, कुलम मीटर। नेक्स्ट, इसी में एक नोट कर लीजिए कि an ideal dipole dipole is the dipole in which the charge become larger and larger and the separation between becomes smaller and smaller. तो एक आइडियल dipole वो होता है जिसमें चार्ज जो है वो बढ़ता रहता है, बहुत बड़ा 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 होते रहता है, और जो डिस्टेंस है उनके बीच की वो छोटी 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 होती रहती है। तो डिस्टेंस कम होती रहती है और जो आ, उनका मैग्नीट्यूड है, चार्ज है, वो क्या होते हैं, ज़्यादा होते हैं। तो larger magnitude of charge and smaller distance between the charge, तो वो एक आइडियल क्या होगा, dipole होगा। इसी के साथ में अगर हमें electric field निकालना है एक dipole की वजह से तो हम कैसे निकालेंगे, तो हमारे पास एक dipole सिस्टम है ए बी, इसमें पहला वाला चार्ज माइनस होगा ऑलवेज और दूसरा वाला चार्ज जो है वो पॉजिटिव होगा, माइनस और प्लस। तो पहला माइनस क्यों लेते हैं, क्योंकि इसीलिए लेते हैं क्योंकि बाईं तरफ मैंने बताया अभी ओरिजिन के बाईं तरफ जो होता है वो नेगेटिव लेते हैं हम वैल्यू और ओरिजिन के दाहिनी तरफ हम पॉजिटिव वैल्यू लेते हैं। तो इसीलिए हम लेफ्ट साइड में क्या ले लेते हैं, नेगेटिव क्यू ले लेते हैं, और पॉजिटिव साइड में हम क्या ले लेते हैं, माइनस क्यू ले लेते हैं, यूज कर लेते हैं। तो जनरली ये आपको समझ में आ गया होगा, ये आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी इसमें। तो इस dipole की वजह से हम दो इसकी पोजीशन पर electric field फाइंड कर सकते हैं। जैसा आप पहला देख रहे होंगे यहाँ पे at a point on axial line, अगर इसी इस लाइन पर ही इलेक्ट्रिक कोई पॉइंट है जहाँ पर हमें electric field फाइंड करना है तो हम उसके लिए आ, क्या मेथड यूज़ करेंगे या क्या electric field की वैल्यू होगी इस dipole के कारण उस पॉइंट पर। और अगर नॉन एक्सियल पॉइंट है तो उस पर electric field की वैल्यू क्या होगी, ये दोनों ही हम यहाँ पे समझेंगे। पहला यहाँ पे समझते हैं जो ये पॉइंट हमने लिखा हुआ है यहाँ पे at a point on axial line, अगर उसी पॉइंट पर हमें electric field फाइंड करना है तो हम कैसे निकालेंगे। तो हमारे पास एक dipole सिस्टम जो है, नेगेटिव एंड पॉजिटिव चार्ज का एक पूरा सिस्टम, तो यहाँ पे इसका जो सेंटर पॉइंट है, जो कि जिसको हमने ओ से रिप्रेजेंट किया है, इसके बीच की डिस्टेंस मैंने बताई थी, ओ से इधर की तरफ एल होगी और इधर की तरफ भी एल होगी, तो ये हो गई एल और ये हो गई एल। इस पूरे अगर अगर आपने फिगर को समझ लिया ना ठीक से तो आपको पूरे डेरिवेशन में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, बट अगर आपने फिगर को नहीं समझा तो जन डेफिनेटली आपको प्रॉब्लम आएगी या आ सकती है, ठीक है। अब ये जो पॉइंट है जहां पर ये पी लिखा हुआ है, जहां पर हमें electric field फाइंड करना है, electric field की इंटेंसिटी फाइंड करनी है, तो जस्ट अभी हमने एक सुपरपोजिशन प्रिंसिपल पढ़ा था जहां पे मैंने आपको बताया था कि अगर कई सारे चार्ज रखे हुए हैं तो उन सब चार्ज का जो प्रभाव है वो एक पर्टिकुलर पॉइंट पर पड़ेगा, यानी कि उससे electric field की जो इंटेंसिटी है वो चेंज हो जाएगी, ठीक है। अगर एक चार्ज रखा हुआ है और इस पॉइंट पर हमें electric field निकालना था, सपोज ये चार्ज है और यहाँ पर हमें electric field निकालना था, तो अब क्या होगा कि अगर दूसरा चार्ज यहाँ पे रख गया और यहाँ पर electric field फाइंड करना है, तो दोनों चार्ज जो है वो इस पर electric field अप्लाई करेंगे, इस पे एक फील्ड अप्लाई करेंगे, तो इन दोनों चार्जेस की वजह से जो फील्ड होगा वो कितना होगा, तो वो निकालने के लिए हम क्या करेंगे, उसके लिए हम सुपरपोजिशन प्रिंसिपल का यूज करेंगे, ठीक है। तो वही हमें यहाँ पे करना है, एक नेगेटिव चार्ज है, एक पॉजिटिव चार्ज है, पी पर हमें electric field फाइंड करना है, पहले हमें डायरेक्शन देखनी पड़ेगी। सिंपली हमें पता है कि डायरेक्शन जो होती है electric field की पॉजिटिव से नेगेटिव की ओर होती है, तो पॉजिटिव चार्ज कहाँ है, पॉजिटिव है बी पर, नेगेटिव चार्ज कहाँ है, नेगेटिव चार्ज है ए पर। तो बी पर जो चार्ज है उसकी वजह से electric field की डायरेक्शन ये हो गई ये वाली, यानी कि away from the positive charge, याद होगा आपको, पॉजिटिव चार्ज से दूर की तरफ। यहां पर अगर नेगेटिव चार्ज है, नेगेटिव चार्ज की वजह से क्या हो गई पी पर direction towards the negative charge, यानी कि नेगेटिव चार्ज की ओर। तो अब देखो दोनों की जो डायरेक्शन है वो अपोजिट है, एक इस तरफ है एक इस तरफ है, दोनों की चार्ज अपोजिट है। इसका मतलब अगर हमें नेट electric field निकालना है तो हमें माइनस करना पड़ेगा, तो क्योंकि electric field जो होती है वेक्टर क्वांटिटी है, तो E B minus E A, तो हम माइनस करेंगे ई ए को, electric field of A, sorry electric field due to A minus electric field due to B. तो अब यहां से अगर हमें निकालना है, ये सपोज सेंटर से एक्स डिस्टेंस पर है, तो ये जो हो जाएगा माइनस वाले चार्ज से, इससे क्या हो जाएगी एक्स प्लस एल दूरी पर, और बी वाले चार्ज से हो जाएगी एक्स माइनस एल दूरी पर। Is it clear? तो अब यहाँ पे हम ई ए की वैल्यू अगर निकालेंगे तो फॉर्मूला हमें पता ही है, one upon four pi epsilon naught Q upon X plus L whole square. क्यों? क्योंकि ये जो डिस्टेंस है वो एक्स प्लस एल है, ए से जो दूरी है पी तक की वो एक्स प्लस एल है। तो हमने क्या करा, दूरी का स्क्वायर एक्स प्लस एल का होल स्क्वायर। ऐसे बी के लिए जब निकालेंगे तो हो जाएगा one upon four pi epsilon naught Q upon X minus L का स्क्वायर।
मैग्नीट्यूड अगर देखेंगे तो मैग्नीट्यूड अगर हम निकालेंगे पी पर, तो मैंने क्या बताया था, माइनस करेंगे तो माइनस हो जाएगा one upon four pi epsilon naught Q upon X minus L का होल स्क्वायर माइनस एक्स और Q upon X plus L का होल स्क्वायर। क्यों? क्योंकि बी पर जो electric field की इंटेंसिटी होगी वो ज्यादा होगी, क्योंकि ये जो चार्ज है वो इससे कम दूरी पर है, और ए, बी की वजह से और ए की वजह से जो electric field की इंटेंसिटी होगी पी पर वो कम होगी, क्योंकि ये दूर है, जितना दूर होगा उतना ही electric field की इंटेंसिटी कम होगी। तो जब हमने इसको माइनस किया, माइनस करने पर हमें मिल जाएगा electric field at point P is equal to one upon four pi epsilon naught two into Q into two L into X upon X square minus L square का होल स्क्वायर। ठीक है, अगर एल की वैल्यू बहुत कम है एक्स से, तब अगर एल की जो वैल्यू है वो एक्स की रेस्पेक्ट में नेग्लिजिबल है सपोज, तब हम क्या कर सकते हैं, यहाँ से एल की वैल्यू हटा सकते हैं। तो ये हम यूज करेंगे और क्यू इंटू टू एल की जगह पी लगा देंगे तो हो जाएगा formula one upon four pi epsilon naught two P upon X cube. Okay, तो ये फॉर्मूला है एट एक्सियल पोजीशन। एक्सिस पर अगर हमें electric field निकालना है तो आपको यही फॉर्मूला याद रखना है, one upon four pi epsilon naught two P upon R cube या two P upon X cube. ये फॉर्मूला होगा किसके लिए, किसके लिए, ब्रॉड साइड ऑन पोजीशन पर। ठीक है, तो मतलब एक्सियल पोजीशन पर अगर हमें निकालना है electric field तो इतना होगा। फॉर्मूला याद रखेंगे, बाकी आप आराम से क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। अगला पॉइंट आता है at a point on equatorial line. Equatorial line पर अगर कोई पॉइंट है तो electric field कितना होगा, ठीक है, इक्वेटोरियल पॉइंट पर अगर कोई पॉइंट है तो electric field कितना होगा dipole की वजह से, ये हमें निकालना है। सेम वही करेंगे, देखो बी की वजह से electric field की डायरेक्शन हो गई ये इस तरफ, और ए की वजह से electric field की डायरेक्शन हो गई ये, ठीक है, ये दो डायरेक्शन हो गई। अब नेट जो electric field होगा वो होगा इस डायरेक्शन में जहां पे लिखा हुआ है ई क्यू। अब ये क्यू कोई पॉइंट है जहां पे हमें electric field की वैल्यू फाइंड करनी है, तो हम पहले ई बी निकालेंगे। ई बी कैसे निकालेंगे, तो ये डिस्टेंस यहां से यहां तक की कितनी थी, एल, ये डिस्टेंस हमने वाई ले ली, तो पाइथागोरस थ्योरम क्या हो जाएगी, पाइथागोरस थ्योरम हो जाएगी यहां से यहां तक की डिस्टेंस निकालेंगे तो ये डिस्टेंस निकल के आ जाएगी square root of L square plus Y square. ठीक है, कितनी, square root of L square plus Y. तो ये डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, L square plus Y square, square root में इसको हम ये भी लिख सकते हैं L square plus Y square की पावर वन बाई टू। ठीक है, तो अब यहाँ से हम electric field अगर ए पर निकालेंगे तो यहाँ पे एक्स लिखा हुआ है, यहाँ पे वाई करेंगे। ठीक, तो यहाँ पे ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी, one upon four pi epsilon naught K लिख देते हैं हम इसको, और क्यू क्योंकि हम रिजल्टेंट हम जो है मैग्नीट्यूड लेते हैं चार्ज का बेसिकली, क्योंकि electric field की जो डायरेक्शन होती है वो हमें पता होती है, इसीलिए हम यहाँ पे क्या करेंगे अपॉन आर स्क्वायर. तो आर कितना है, L square plus Y square, तो ये L square plus Y square की पावर वन बाई टू है, तो इसका स्क्वायर करेंगे तो ये पावर जो है वन बाई टू कैंसिल हो जाएगी। अब ए पर तो हमने निकाल लिया, बी पर निकालेंगे तो सेम इतना ही निकल के आएगा, K Q upon L square plus Y square. दोनों पर electric field आप देख पा रहे होंगे सेम आ रहा है क्योंकि डिस्टेंस सेम है, चार्ज का मैग्नीट्यूड भी सेम है, तो electric field दोनों पर सेम होगा, एक ही जैसा होगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब इलेक्ट्रिक जो यहाँ पे हम इसका कंपोनेंट देखेंगे क्योंकि electric field तो सेम है। अब इसके बी के दो कंपोनेंट यहाँ पे ब्रेक करो, पहला हो जाएगा ये हो जाएगा ई बी साइन थीटा और यहाँ पर नीचे टूटेगा ये वाला, ये वाला हो जाएगा ई ए साइन थीटा। ठीक है, यहाँ पर ये ब्रेक करा हुआ है ई बी साइन थीटा और ये हो गया ई ए साइन थीटा। इस तरफ जो जाएगा वो हो जाएगा ई बी कॉस थीटा और E B E A cos theta. दोनों की जो डायरेक्शन है E B cos theta and E A cos theta, इनकी डायरेक्शन सेम है। और ई बी साइन थीटा और ई ए साइन थीटा इनकी डायरेक्शन क्या है, इसकी और इसकी डायरेक्शन अपोजिट है। तो ये दोनों एक दूसरे को क्या कर देंगे, कैंसिल कर देंगे, क्योंकि दोनों इक्वल है, ई ए और ई बी इक्वल है, sine theta sine theta cancel हो जाएंगे बिल्कुल एकदम। अब E B cos theta and E A cos theta ये दोनों ऐड हो जाएंगे क्योंकि पर्टिकुलर डायरेक्शन में ये electric field लग रहा है, एक ही डायरेक्शन में लग रहा है। तो ई ए जो हो जाएगा या ई क्यू जो हो जाएगा क्यू पर हो जाएगा E A cos theta plus E B cos theta, दोनों को ऐड कर लो। तो अब हमें पता है कि ये जो electric field की इंटेंसिटी है वो क्या होगी, क्योंकि सेम है, ई ए और ई बी दोनों क्या है, बराबर है। तो क्या मैं लिख सकता हूँ E Q is equal to two E A, किसी के भी इक्वल ले लो, ई ए को ई बी ले लो या ई बी को ई ए ले लो, तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, कॉस थीटा। ठीक है, कॉस थीटा की वैल्यू यहां से निकाल लो तो थीटा, कॉस थीटा क्या होता है, तो यहाँ पे हमें पता है कि cos theta is equal to कितना होता है, बेस अपॉन परपेंडिकुलर होता है। तो बेस, बेस अपॉन और हाइपोटेनस होता है, तो बेस और हाइपोटेनस को यहाँ पे ले लो, कॉस थीटा इज इक्वल हो जाएगा, बेस कितना है यहाँ पे एल और हाइपोटेनस कितना है, हाइपोटेनस है इसका square root of L square plus Y square की पावर वन बाई टू। तो अगर हम यहाँ पे यूज करेंगे इसको, तो यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ, तो ये हो जाएगा E Q is equal to two into, ये कितना आ गया था, ये आ गया था ई ए, तो यहाँ पे हम ले लेंगे ई ए, कॉस थीटा की जगह यूज करेंगे L upon L square plus Y square की पावर वन बाई टू, और ई ए की वैल्यू यहाँ पे यूज कर लेंगे। तो ई ए कितना था, तो ये था one upon four pi epsilon naught, के की जगह मैंने लिख दिया, यहाँ पर जो मैंने के लिया था ये वाला, ये के की जगह हम क्या ले लेंगे, one upon four pi epsilon naught use कर लेंगे, और Q upon L square plus Y square, तो Q upon L square plus Y square, और यहाँ पर आ जाएगा L upon L square plus Y square की पावर वन बाई टू। तो ये देखो, अगर यहाँ पे देखो तो ये हो गया Q इंटू टू एल, तो Q इंटू टू एल किसके इक्वल होता है, P के इक्वल होता है। तो ये हो गया one upon four pi epsilon naught, इसको लिख लिया मैंने P अपॉन, ये हो जाएगा आपका L square plus Y square की पावर थ्री बाई टू।
ठीक है, थ्री बाई टू क्यों हो गई, क्योंकि यहाँ पे इसकी पावर है वन और ये वन बाई टू, तो वन प्लस वन बाई टू कितना हो गया, थ्री बाई टू हो गया। अब यहाँ पे हमें पता है कि एल की जो वैल्यू है वो वाई से तो बहुत कम है, तो इसीलिए हम इसको क्या कर सकते हैं, नेग्लेक्ट कर सकते हैं। तो ई क्यू जो हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, one upon four pi epsilon naught, ये हो जाएगा P upon R, sorry Y cube. तो यहाँ पे डिस्टेंस जो भी लेंगे उसकी के अकॉर्डिंग चलेंगे, तो वाई क्यूब। तो ये electric field की इंटेंसिटी आ गई किस पर, इक्वेटोरियल पोजीशन पर आ गई निकल के। तो उम्मीद है कि ये वाला जो डेरिवेशन है वो भी आपको क्लियर हो गया होगा, पहले वाला डेरिवेशन भी आपको क्लियर हो गया होगा। इन दोनों डेरिवेशन को एक बार देख लीजिएगा, ठीक है। पहले वाले में जो निकल के आ रहा था वो आ रहा था two P upon R cube, इस वाले में निकल के आ रहा है पी अपॉन आर क्यूब. तो बस क्या है कि अगर हम electric field एक्सियल पोजीशन पर देखेंगे dipole मोमेंट की वजह से, तो वो दो गुना होगा इक्वेटोरियल पोजीशन पर जितना होता है उस, उससे। तो ये हो गया फॉर्मूला, इस फॉर्मूले को नोट कर लेंगे। And the direction of electric field intensity at the point on the equatorial line due to a dipole is parallel and opposite to the direction of the dipole moment. तो electric field इंटेंसिटी की जो डायरेक्शन होगी वो पैरेलल होगी लेकिन अपोजिट डायरेक्शन में होगी dipole मोमेंट के, ठीक है। क्योंकि मैंने बताया था कि पॉजिटिव टू नेगेटिव होता है electric field किसमें, electric field में, और नेगेटिव टू पॉजिटिव होता है dipole मोमेंट में। तो ये अपोजिट है इसीलिए अपोजिट डायरेक्शन होगी, ये ध्यान रखेंगे। So if the observation point is far away और when the dipole is very short, then the electric field intensity at the point on the axial line is double the electric field intensity at the point on the equatorial line. ये मैंने आपको बताया था कि अगर बहुत दूरी पर है पॉइंट, बहुत ज़्यादा डिस्टेंस पर है, एल की वैल्यू बहुत कम है, नेग्लिजिबल की जा सकती है, तो उस केस में जो एक्सियल पोजीशन पर electric field होगा वो दो गुना होगा इक्वेटोरियल पोजीशन पर जो electric field है उसका। Okay, now next, torque on electric dipole in a uniform field. तो यूनिफॉर्म electric field अगर है तो उसमें अगर कोई dipole रखा हुआ है तो उस पर टॉर्क कितना अप्लाई होगा। टॉर्क का मतलब होता है बलाघूर्ण। बलाघूर्ण का मतलब ये होता है कि एक ऐसा बल जिसकी वजह से घूर्णन गति हो सके, रोटेशनल मोशन हो सके। तो एक ऐसा फोर्स जो कि उत्तरदायी है, जो जिसकी वजह से क्या होता है, रोटेशनल मोशन होता है, तो उस फोर्स को हम क्या कहते हैं, टॉर्क कहते हैं, उस फोर्स को हम बलाघूर्ण कहते हैं। तो the force of magnitude P E act opposite to each other and hence net force acting on the dipole due to external uniform electric field is zero. तो देखो यहाँ पे एक electric field है, यूनिफॉर्म electric field यहाँ पे रखा हुआ है ई, जिसमें एक dipole रखा हुआ है। dipole का जो मैग्नीट्यूड है वो चार्ज का मैग्नीट्यूड वो क्यू है और अपोजिट चार्ज होते हैं ऑब्वियसली।
तो इस पर फोर्स जो लगेगा एफ इज इक्वल टू कितना होता है, क्यू ई होता है। तो ये फोर्स अप्लाई हो रहा है दोनों चार्जेस पर, तो ये जो चार्ज पर, अ, फोर्स अप्लाई हो रहा है ये क्या होगा, अपोजिट होगा। क्यू ई जो फोर्स होगा वो क्या होगा, अपोजिट होगा। तो ये फोर्स अपोजिट है एक दूसरे के, जिसकी वजह से dipole जो होगा उस पर एक्सटर्नल फोर्स कितना हो जाएगा, electric field is external uniform electric field क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। एक्सटर्नल यूनिफॉर्म electric field कुछ भी नहीं होगा। So there is no translation motion और dipole ऑफ द dipole, कोई भी ट्रांसलेशनल मोशन dipole का नहीं होगा। However the force are along different lines, क्योंकि फोर्स जो है वो अलग-अलग लाइंस पर है, and constitute a couple, hence the dipole will rotate and experience torque. तो ये अपनी साम्य स्थिति में आने की कोशिश करेगा। जैसे ये है, ये इसको इधर की तरफ फोर्स लगा रहा है, इधर की तरफ, तो ये इस तरीके से है, सपोज ऐसे है ये, तो इस पर इधर की तरफ फोर्स लग रहा है, इसको इधर की तरफ, तो ये घूम के ऐसे आने की कोशिश करेगा, ठीक है, एक ही पोजीशन ऐसे है, घूम के ऐसे आने की कोशिश करेगा, ऐसे है, ठीक है, ऐसे, और घूम के ऐसे आने की कोशिश करेगा। तो ये जो घूम के ऐसे, ये इस तरीके से है, तो घूम के ऐसे आने की कोशिश करेगा, इसमें क्या लगेगा, टॉर्क लगेगा। तो इस टॉर्क की वैल्यू अगर हमें निकालनी है तो टॉर्क क्या होता है, देखो फॉर्मूला नोट कर लेंगे। फॉर्मूला होता है टॉर्क का, electric force and perpendicular distance का जो प्रोडक्ट होता है वो टॉर्क होता है। तो इलेक्ट्रिक फोर्स कितना अप्लाई हो रहा है इस पे, क्यू ई, इस पर भी, इस वाले सिरे पर और इस वाले सिरे पर क्यू ई अप्लाई हो रहा है। यहां से जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है, परपेंडिकुलर डिस्टेंस क्या है, ये इस वाले से परपेंडिकुलर डिस्टेंस यही तो है, इसको मिला दो तो ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस है, ठीक है। परपेंडिकुलर डिस्टेंस हमने ले ली यहाँ पे, तो वो हम निकालेंगे कितनी आएगी निकल के, देखो तो ये हो गया torque is equal to electric force into perpendicular distance. Perpendicular distance अगर हम निकालेंगे तो वो कितनी निकल के आएगी, तो ये हो जाएगा यहाँ से थीटा एंगल पर है, तो ये वाली जो डिस्टेंस है, ये वाली, इसको हम क्या बोलेंगे, परपेंडिकुलर अपॉन बेस। तो हमें पता है साइन थीटा में आता है, परपेंडिकुलर डिस्टेंस अगर निकालनी है तो साइन थीटा में होता है। ये जो है, अ, परपेंडिकुलर डिस्टेंस है, तो perpendicular distance upon this is hypotenuse, ये क्या है टू एल, तो हमने यहाँ पे ले लिया टू एल। तो परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, टू एल साइन थीटा। तो हम यहाँ पे क्या यूज करेंगे, टू एल साइन थीटा। तो देख लो यहाँ पे परपेंडिकुलर डिस्टेंस की जगह टू एल साइन थीटा यूज किया है और फोर्स की जगह क्यू ई यूज किया है। तो टाउ इज इक्वल टू हो जाएगा, टाउ से रिप्रेजेंट करते हैं बलाघूर्ण को, तो टाउ इज इक्वल टू हो गया यहाँ पे क्यू ई into two L sine theta, right. अब ये जो Q है और टू एल है, Q और टू एल मिलकर क्या बनाते हैं, P, तो ये हो जाएगा P E sine theta. तो टाउ की वैल्यू क्या आ गई, P E sine theta आ गई। इसको हम साइन थीटा को अगर हटा दें तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं वेक्टर फॉर्म में, अ, P vector cross E vector, cross product आ जाएगा P vector cross E vector. तो tau vector is equal to हो गया P vector cross E vector. So direction of the tau is perpendicular and into the plane containing E P vector and E vector. तो इसकी जो डायरेक्शन होती है, डायरेक्शन ऑफ टॉर्क, वो क्या होती है, परपेंडिकुलर एंड इनटू, अंदर की तरफ, ठीक है, परपेंडिकुलर एंड इनटू अंदर की तरफ होती है किसके, into the plane containing P and E, right. तो ऐसा यूनिट ऑफ टॉर्क अगर हम देखेंगे तो वो कितना निकल के आएगी, so the SI unit of torque is newton metre. Important है, नोट कर लेंगे। अब इसमें तीन केस अराइज होते हैं। पहला केस क्या है, अगर थीटा की वैल्यू जीरो है तो टाउ कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, क्योंकि साइन जीरो की वैल्यू जीरो होती है। अगर थीटा की वैल्यू 90 है तो उस केस में मैक्सिमम होता है, ठीक है, तो टाउ क्या हो जाएगा, मैक्सिमम हो जाएगा, यानी कि पीई, क्योंकि sine theta is equal to sine 90 is equal to 1, ठीक है, मैक्सिमम होती है इस केस में वैल्यू, तो इसीलिए क्या हो जाएगा, मैक्सिमम हो जाएगा, राइट। और अगर इस केस में देखो, अगर थीटा की वैल्यू 180 है, थीटा इज 180, देन उस केस में क्या हो जाएगा, टाउ जीरो हो जाएगा, क्योंकि sine 180 is also equal to 0। Okay, उम्मीद है कि ये जो बलाघूर्ण वाला टॉपिक है, यानी कि, अ, टॉर्क वाला जो टॉपिक है, वो आपको क्लियर हो गया होगा। तो अब आते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक पे, जो कि इस, अ, लेक्चर का अंतिम टॉपिक है, ठीक है। इसके बाद लेक्चर को हम क्या करेंगे, एंड करेंगे। चलिए आते हैं सबसे पहले अब इस पे, अ, वर्क की बात कर लेते हैं। वर्क क्या होता है, कार्य क्या होता है? कार्य होता है बल गुणा विस्थापन, ठीक है। कार्य होता है बल गुणा विस्थापन, यानी कि हमने जितना फोर्स लगाया उसकी वजह से जितना भी डिस्प्लेसमेंट हुआ है, जितना फोर्स लगाया उसकी वजह से जो डिस्प्लेसमेंट हुआ है वो हमारे द्वारा किया गया कार्य है। अब अगर हम डो-, अ, जो ये था dipole मोमेंट, dipole था, ये क्या कर रहा था, रोटेट कर रहा था, तो इसके रोटेशन की वजह से क्या कार्य होगा, क्या वल-, अ, वर्क होगा, वो अगर हमें निकालना है तो हम यहाँ पे क्या यूज करेंगे, बलाघूर्ण और angular displacement, tau torque and angular displacement, angular displacement use करेंगे, ठीक है। तो एंगुलर डिस्प्लेसमेंट डी थीटा से हमने यहाँ पे यूज किया है, अ, शो किया है। तो वर्क डन जब भी हमें निकालना होता है तो हम यूज करेंगे यहाँ पे फोर्स को और उसके साथ में जो भी डिस्प्लेसमेंट है, ठीक है। तो when an electric dipole is placed in a uniform electric field, it experiences torque and tends to align in such a way to attain stable equilibrium, ठीक है। तो एक स्टेबल इक्विलिब्रियम को ये क्या करेगा, अटेन करेगा। एंड यहाँ से डी डब्ल्यू इज इक्वल हो जाएगा tau into d theta and tau की वैल्यू होती है P E sine theta and d theta. तो इसको इंटीग्रेट करेंगे, अगर डब्ल्यू की वैल्यू निकालेंगे तो डी डब्ल्यू का इंटीग्रेशन कर देंगे विद लिमिट थीटा वन से लेके थीटा टू तक, क्योंकि ये जो एंगल बना रहा था थीटा वन से अब थीटा टू तक आ गया, जो इसकी फाइनल पोजीशन है। तो यहाँ तक कितना कार्य किया, तो हम यहाँ से जब साइन थीटा का इंटीग्रेशन करेंगे तो होता है माइनस कॉस थीटा। तो ये हो जाएगा, देखो यहाँ पे समझना, तो W is equal हो जाएगा P और E बाहर आ गया, ये हो जाएगा माइनस कॉस थीटा। लिमिट हमने लगाई थी थीटा वन से लेके थीटा टू तक, तो पहले आती है अपर लिमिट, उसके बाद आती है लोअर लिमिट। तो ये हो जाएगा माइनस कॉस थीटा वन और theta theta two and minus minus plus plus cos theta two, theta one sorry. तो इसको हम लिख सकते हैं W is equal to P E cos theta one minus cos theta two. तो यही फॉर्मूला यहाँ पे लिखा हुआ है, P W is equal to, ये बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, इसको याद रख, याद कर रखेंगे या याद कर लेंगे। P E cos theta one minus cos theta two. तो अगर potential energy is arbitrary taken zero when the dipole is at 90 degree, तो पोटेंशियल एनर्जी या फिर वर्क डन जो है वो हम जीरो uh, कब ले सकते हैं, जब डिस्प्लेसमेंट या dipole जो है वो 90 डिग्री पर होगा। तो उस केस में हम क्या ले लेंगे, जीरो ले लेंगे। And then potential energy is rotating in the dipole and including it at an angle theta is potential energy कितना हो जाएगा, P E cos theta minus P E cos theta. ठीक है, अगर 90 से हम रोटेट करके घुमा रहे हैं तो कॉस 90 की वैल्यू जीरो होती है, तो थीटा डिग्री पर अगर हमने उसको घुमाया तो u is equal to कितना हो जाएगा, minus P E cos theta, right. अब यहाँ पे नोट कर लेंगे कि potential energy can be taken zero arbitrary at any position of the dipole. कौन सी पोजीशन, पहला केस यहाँ पे अराइज हो जाएगा theta is equal to zero, then u is equal to minus P E, stable equilibrium होगा ये। अगर थीटा की वैल्यू 90 है तो u is equal to zero हो जाएगा, अगर थीटा की वैल्यू वन एट्टी डिग्री है तो ये हो जाएगा पी ई, ये अनस्टेबल इक्विलिब्रियम होगा। स्टेबल क्या होगा, माइनस पी ई, अनस्टेबल क्या होगा, प्लस पी ई। तो इसको नोट कर लीजिएगा, ये वाली जो पोजीशन मैंने लिखी है ये तीनों, तो ये जो पोजीशंस हैं ये वाली आप नोट कर लेंगे। देखो ये है स्टेबल इक्विलिब्रियम और ये है अनस्टेबल इक्विलिब्रियम। यहाँ पर आप देखोगे तो यहाँ पर ये पॉजिटिव है, पॉजिटिव अगर आ रहा है, अगर पी की वैल्यू पॉजिटिव है तो ये अनस्टेबल इक्विलिब्रियम हो जाएगा, अगर ये पी की वैल्यू नेगेटिव है तो ये स्टेबल इक्विलिब्रियम में आ जाएगा। तो ये थोड़ा सा आप ध्यान रखेंगे, ओके। तो ये डिपेंड करता है एंगल पर बेसिकली। तो u is equal to हो जाएगा minus P E cos theta and W is equal to हो जाएगा P E cos theta one minus theta two, cos theta one minus cos theta two. तो ये पूरा था इलेक्ट्रोस्टैटिक का सेकंड पार्ट। इस इलेक्ट्रोस्टैटिक के सेकंड पार्ट में हमने क्या क्या कवर किया एक बार मैं आपको फिर से समझा देता हूँ, फिर से बता देता हूँ। तो इसमें हमने सबसे पहले देखा था electric field की डेफिनेशन क्या होती है, electric field की उसकी प्रॉपर्टीज क्या होती हैं, ये सारी चीजें मैंने आपको बताई थी electric field, ओके।
Electric field intensity, उसके बाद electric field intensity due to point charge, इसके बाद superposition principle, electric field line of force, उसकी हमने पूरा डायग्राम देखा था, पॉइंट चार्ज की वजह से due to dipole, equal and like charges की वजह से, यूनिफॉर्म फील्ड की वजह से। उसके बाद प्रॉपर्टीज हमने देखी थी electric line of force की क्या क्या है, dipole क्या होता है, electric dipole, and electric field intensity due to electric dipole. उसके बाद हमने देखा electric torque on electric dipole and उसके बाद work done on an electric dipole. तो ये पूरा इलेक्ट्रोस्टैटिक सेकंड में कवर किया था। अब जो इलेक्ट्रोस्टैटिक का जो थर्ड पार्ट होगा वहां पर हम इलेक्ट्रिक पोटेंशियल, ELECTROSTATICS पोटेंशियल को देखेंगे, पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है, ठीक है, और साथ ही साथ फिर फोर्थ पार्ट में कैपेसिटेंस देखेंगे। तो ये पूरा जो इलेक्ट्रोस्टैटिक पार्ट है वो चार पार्ट में मैंने डिवाइड करके देख कराया है, आपको कराऊंगा, ठीक है। अभी सेकंड पार्ट हमने कवर कर लिया है। notes अपने बनाते रहिएगा, कोई भी अगर क्वेरी है आपकी तो कमेंट बॉक्स आपके लिए खुला हुआ है। चैनल को subscribe कर लीजिएगा, AVVS CLASSES को, यहाँ पे आपको फ्री क्लासेस आपको मिल रही हैं, physics की भी और chemistry की आपको मिलती रहेगी, और साथ ही साथ मैथ का भी कोर्स आपका कवर करवा देंगे, ठीक है। तो चैनल को subscribe कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर लीजिएगा। तो मिलते हैं आपसे इलेक्ट्रोस्टैटिक के थर्ड पार्ट में, तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिएगा। Thank you.